आज हम टी हार्व एकर की book secret of the millionaire mind का हिंदी ट्रांसलेट करेंगे। Secret of the millionaire mind सफलता चाहने और सफलता पाने के बीच की पायदान को प्रकट करती है। तो आइए शुरू करते हैं। खंड एक, धन का आपका ब्लूप्रिंट। हम सिक्के के दो पहलुओं की दुनिया में रहते हैं, ऊपर और नीचे, प्रकाश और अंधकार, गर्मी और ठंड, अंदर और बाहर, तेज और धीमा, दायां और बायां। ये हजारों विपरीत ध्रुवों के सिर्फ कुछ उदाहरण हैं। एक ध्रुव के अस्तित्व के बिना दूसरे ध्रुव का होना संभव नहीं है। अगर बाईं तरफ नहीं है तो क्या दाईं तरफ होना संभव है? संभव ही नहीं है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि जिस तरह धन के बाहरी नियम होते हैं, उसी तरह इसके अंदरूनी नियम भी होते हैं। बाहरी नियमों में व्यावसायिक ज्ञान, धन का प्रबंध और निवेश तकनीकें जैसे चीजें शामिल होती हैं। यह अनिवार्य है, लेकिन अंदरूनी खेल भी उतना ही महत्वपूर्ण है। इसका एक उदाहरण कारपेंटर और उसके औजार हैं। बेहतरीन औजार जरूरी है, लेकिन उन औजारों का कुशलता से प्रयोग कर सकने वाला बेहतरीन कारपेंटर बनना उससे भी ज्यादा जरूरी है। मैं एक बात अक्सर कहता हूँ, सही समय पर सही जगह होना ही काफी नहीं है। आपको सही समय और सही जगह पर सही व्यक्ति बनना होगा। तो आप कौन हैं? आप किस तरह सोचते हैं? आपकी धारणाएं क्या है? आपकी आदतें और खूबियां क्या है? आप अपने बारे में सचमुच कैसा महसूस करते हैं? आपको खुद पर कितना भरोसा है? दूसरों के साथ आपके कैसे संबंध हैं? आप दूसरों पर कितना भरोसा करते हैं? क्या आप वाकई यह महसूस करते हैं कि आप दौलत के हकदार या उसके काबिल हैं? डर, चिंता, असुविधा, परेशानी के बावजूद आप कितना काम कर सकते हैं? क्या आप मूड ना होने पर भी काम कर सकते हैं? सच तो यह है कि आपका चरित्र, सोच और विश्वास आपकी सफलता के स्तर को निर्धारित करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मेरे एक प्रिय लेखक स्टुअर्ट वाइल्ड ने कहा था, सफलता की कुंजी अपनी ऊर्जा बढ़ाना है। ऐसा करने पर लोग स्वाभाविक रूप से आपकी ओर आकर्षित होंगे और जब वो आने लगें तो उन्हें बिल थमा दें। दौलत का सिद्धांत। आपकी आमदनी सिर्फ उसी हद तक बढ़ सकती है जिस हद तक आप बढ़ते हैं। आपका धन और उसका ब्लूप्रिंट क्यों महत्वपूर्ण है? क्या आपने उन लोगों के बारे में सुना है जिन्होंने खुद को वित्तीय रूप से बर्बाद कर डाला हो? क्या आपने इस बात पर गौर किया है कि कुछ लोगों के पास ढेर सारा पैसा तो आ जाता है लेकिन वो उसे गंवा देते हैं, या फिर कुछ लोगों के पास बेहतरीन अवसर होते हैं और उनकी शुरुआत भी अच्छी होती है, लेकिन बाद में यह सब कुछ टाइं टाइं फिस हो जाता है।
अब आप असली वजह जानते हैं। बाहर से तो वो बदकिस्मती, अर्थव्यवस्था या मंदी या बुरा पार्टनर या चाहे जो भी दिखता है, बहरहाल अंदर की तरफ यह एक अलग ही मामला है। अगर आपके पास बहुत सा पैसा आ जाए लेकिन आप भीतर से उसके लिए तैयार ना हो तो इस बात की संभावना है कि दौलत आपके पास ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगी और आप इसे गंवा देंगे। ज़्यादातर लोगों के पास ढेर सारे पैसे बनाने और रखने की आंतरिक क्षमता ही नहीं होती। उनके पास ज़्यादा दौलत और सफलता के साथ आने वाली चुनौतियों से निपटने का मादा ही नहीं होता है। मेरे दोस्तों, यही वो मूल कारण है जिस वजह से उनके पास कभी ज़्यादा पैसा नहीं होता है। लॉटरी जीतने वाला इसका एक आदर्श उदाहरण है। शोध से बार बार पता चला है कि लॉटरी जीतने वाले चाहे जितनी बड़ी धनराशि जीत लें, उनमें से ज़्यादातर अंततः अपनी पुरानी वित्तीय अवस्था में लौट आते हैं, यानी उतनी धनराशि पर जितनी के साथ वो आरामदेह रहते हैं। दूसरी तरफ खुद के दम पर मिलेनियर्स बनने वालों के साथ इसका उल्टा होता है। ध्यान दें, जब सेल्फ मेड मिलेनियर्स पैसा गंवा देते हैं तो आम तौर पर वो इसे बहुत कम समय में ही वापस पा लेते हैं। डोनाल्ड ट्रंप इसकी बेहतरीन मिसाल है। ट्रंप के पास बिलियनों डॉलर थे, उनका सारा पैसा डूब गया, लेकिन कुछ ही साल बाद उन्होंने न सिर्फ डूबी हुई दौलत वापस पा ली बल्कि उससे भी ज़्यादा कमा ली। ऐसा क्यों होता है? कारण यह है कि हालांकि कुछ सेल्फ मेड मिलियनेयर्स पैसा तो गंवा सकते हैं, लेकिन वो अपनी सफलता के सबसे महत्वपूर्ण तत्वों को कभी नहीं गंवाते, उनका मिलियनेयर मस्तिष्क। जाहिर है डोनाल्ड के मामले में यह उनका बिलियनियर मस्तिष्क है। क्या आपको एहसास है कि डोनाल्ड ट्रंप कभी सिर्फ मिलियनेयर बनकर खुश नहीं रह सकते थे? अगर डोनाल्ड ट्रंप की कुल संपत्ति सिर्फ एक मिलियन डॉलर होती तो आपके हिसाब से वो अपनी वित्तीय सफलता के बारे में कैसा महसूस करते? ज़्यादातर लोगों की राय यह होगी कि वो शायद खुद को दिवालिया और वित्तीय दृष्टि से असफल मानते। ऐसा इसलिए है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की वित्तीय थर्मोस्टेट मिलियनों पर नहीं, बिलियनों पर निर्धारित है। ज़्यादातर लोगों का वित्तीय थर्मोस्टेट मिलियनों नहीं, हजारों डॉलर कमाने पर निर्धारित होता है। कुछ लोगों का वित्तीय थर्मोस्टेट हजारों पर ही नहीं बल्कि सैकड़ों पर निर्धारित होता है, जबकि कुछ का वित्तीय थर्मोस्टेट तो शून्य से भी नीचे निर्धारित होता है। वह लोग पूरी तरह ठिठुर रहते हैं, लेकिन उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं है कि ऐसा क्यों हो रहा है। सच्चाई यह है कि ज़्यादातर लोग कभी अपनी पूरी क्षमता तक पहुंच ही नहीं पाते। ज़्यादातर लोग सफल नहीं होते। शोध से पता चला है कि 80 प्रतिशत लोग कभी भी अपनी मनचाही जिंदगी जीने के लिए वित्तीय रूप से स्वतंत्र या आत्मनिर्भर नहीं बन पाएंगे और ये 80 प्रतिशत लोग कभी सचमुच सुखी होने का दावा भी नहीं कर पाएंगे। कारण आसान है, अधिकांश लोग बेहोशी में जी रहे हैं। वो स्टीयरिंग व्हील पर झपकी ले रहे हैं। वह जीवन के सतही स्तर पर काम करते और सोचते हैं जो सिर्फ उस पर आधारित होता है जिसे वो देख सकते हैं। वो सिर्फ ऊपरी तौर पर दिखाई देने वाले संसार में जीते हैं। फल तो जड़ों से मिलते हैं। एक पेड़ की कल्पना करें। मान लें कि यह जीवन का पेड़ है। इस पेड़ पर फल लगे हुए हैं। जीवन में हमारे फल हमें मिलने वाले परिणाम हैं। हम इन फलों को देखते हैं और वो हमें बेहद पसंद नहीं आते हैं। वह कम छोटे हैं, छोटे हैं या उनका स्वाद अच्छा नहीं है। तो हम आदतन क्या करते हैं? हम में से ज़्यादातर लोग फलों पर यानी मिलने वाले परिणाम पर ध्यान केंद्रित करने लगते हैं, लेकिन वो फल वास्तव में आए कहाँ से हैं? फल तो बीज और जड़ों से उत्पन्न होते हैं जो जमीन के अंदर है। वह जमीन के ऊपर की चीज़ों को पैदा करता है जो दिखता नहीं है। वह दिखने वाली चीज़ों की रचना करता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि अगर आप फलों को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको जड़ों को बदलना होगा। अगर आप दिखाई देने वाली चीज़ों को बदलना चाहते हैं तो उससे पहले आपको अदृश्य चीज़ों को बदलना होगा। यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है कि अगर आप फलों को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको जड़ों को बदलना होगा। अगर आप दिखाई देने वाली चीज़ों को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको अदृश्य चीज़ों को बदलना होगा। जाहिर है कुछ लोग कहते हैं कि जो दिखता है वही सच होता है। ऐसे लोगों से मैं एक सवाल पूछता हूँ, आप लोग बिजली का बिल भरने की झंझट क्यों पालते हो? हालांकि आप बिजली को देख नहीं सकते, लेकिन आप बेशक इसकी शक्ति को पहचान सकते हैं और इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको इसके अस्तित्व के बारे में किसी भी तरह की शंका हो तो अपनी उंगली बिजली के किसी एक सॉकेट में डालकर देख लें। मेरा दावा है कि आपकी सारी शंकाएं एक झटके में दूर हो जाएंगी। अपने अनुभव से मैं इतना कह सकता हूं कि आप इस दुनिया में जो नहीं देख सकते हैं वह किसी भी देखने वाली चीज़ से ज़्यादा शक्तिशाली होता है। आप इस बात से चाहे सहमत हों या ना हो, लेकिन जिस हद तक आप इस सिद्धांत को अपने जीवन में लागू नहीं करते हैं उस हद तक आपको कष्ट उठाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप प्रकृति के उन नियमों के खिलाफ जा रहे हैं जिनके द्वारा जमीन के नीचे की चीज़ जमीन के ऊपर की चीज़ को उत्पन्न करती है, जिनके द्वारा ना दिखने वाली चीज़ें दिखने वाली चीज़ों को उत्पन्न करती है। इंसान प्रकृति के ऊपर नहीं बल्कि इसका हिस्सा है। इसका मतलब यह है कि जब हम प्रकृति के नियमों के अनुरूप चलते हैं और अपनी जड़ों यानी अपने आंतरिक संसार पर काम करते हैं तो हमारे जीवन का प्रभाव अच्छा रहता है। जब हम ऐसा नहीं करते तो जिंदगी मुश्किल हो जाती है। दुनिया के हर जंगल, हर खेत, हर बगीचे में जमीन के अंदर की चीज़ों ने ही जमीन के ऊपर की चीज़ों को पैदा किया है। इसलिए उग चुके फलों पर ध्यान केंद्रित करना बेकार है।
जो फल इस वक्त पेड़ पर लटक रहे हैं, आप उन्हें नहीं बदल सकते। हाँ, आप भविष्य में मिलने वाले फलों को अवश्य बदल सकते हैं, लेकिन ऐसा करने के लिए आपको जमीन की खुदाई करनी होगी और जड़ों को मजबूत करना होगा। आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात समझ लेनी चाहिए कि हम अस्तित्व के सिर्फ एक धरातल पर ही नहीं रहते हैं, हम एक साथ कम से कम चार अलग अलग धरातलों पर रहते हैं। यह चार क्वाड्रेंट है: भौतिक जगत, मानसिक जगत, भावनात्मक जगत और आध्यात्मिक जगत। ज़्यादातर लोगों को इस बात का कभी एहसास ही नहीं होता कि भौतिक धरातल तो बाकी तीनों क्वाड्रेंट का सिर्फ एक प्रिंट आउट है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने अभी अभी अपने कंप्यूटर पर एक चिट्ठी टाइप की है। आप प्रिंट बटन दबाते हैं और चिट्ठी आपके प्रिंटर में से बाहर निकल आती है। प्रिंट आउट में आपको एक गलती दिख जाती है। आप अपना भरोसेमंद इरेजर निकालते हैं और उस गलती को मिटा देते हैं। फिर आप दोबारा प्रिंट बटन दबाते हैं, लेकिन दोबारा वही चिट्ठी निकल आती है और उसमें गलती जहाँ की तहाँ मौजूद होती है। ओह, ऐसा कैसे हो सकता है? आपने अभी तो इसे मिटाया था। तो इस बार आप एक ज़्यादा बड़ा इरेजर लाते हैं और गलती को ज़्यादा मेहनत से ज़्यादा देर तक मिटाते हैं। आप प्रभावी इरेजर नामक मैनुअल का अध्ययन भी करते हैं जो 300 पेज का है। अब आपके पास अपनी ज़रूरत के सारे साधन और ज्ञान है। आप तैयार हैं। आप फिर से प्रिंट बटन दबाते हैं, लेकिन यह क्या, फिर से वही प्रिंट आउट हो ही नहीं सकता। आप हैरानी से चिल्लाते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? यहाँ हो क्या रहा है? क्या मैं पागल हो चुका हूँ? यहाँ पर यह हो रहा है कि असली समस्या प्रिंट आउट यानी भौतिक संसार में नहीं बदली जा सकती। इसे तो सिर्फ प्रोग्राम यानी मानसिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक संसारों में ही बदला जा सकता है। धन परिणाम है, दौलत परिणाम है, सेहत परिणाम है, बीमारी परिणाम है, आपका मोटापा परिणाम है। हम कारण और परिणाम की दुनिया में रहते हैं। यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है कि धन परिणाम है, दौलत परिणाम है, सेहत परिणाम है, बीमारी परिणाम है, आपका मोटापा परिणाम है। हम कारण और परिणाम की दुनिया में रहते हैं। क्या आपने कभी किसी को यह कहते हुए सुना है कि धन की कमी समस्या है? अब यह बात सुन ले, धन की कमी कभी भी कभी भी समस्या नहीं होती है। धन की कमी तो सिर्फ यह बताती है कि अंदर क्या चल रहा है। धन की कमी परिणाम है, लेकिन इसकी जड़ यानी कारण क्या है, यह मुद्दे की बात है। अपनी बाहरी दुनिया को बदलने का एकमात्र तरीका पहले अपनी अंदरूनी दुनिया को बदलना है। आपको जो भी परिणाम मिल रहे हो, चाहे वो लाभदायक हो या हानिकारक, अच्छे हो या बुरे, सकारात्मक हो या नकारात्मक, हमेशा याद रखें कि आपका बाहरी संसार सिर्फ आपके अंदरूनी संसार का आईना है। अगर आपकी बाहरी जिंदगी में चीज़ें अच्छी नहीं हो रही है तो इसका कारण यह है कि आपकी अंदरूनी जिंदगी में चीज़ें अच्छी नहीं हो रही है। यही मुद्दे की बात है। घोषणाएं, परिवर्तन का शक्तिशाली रहस्य।
अपने सेमिनारों में हम तीव्र गति से सीखने की तकनीकों का प्रयोग करते हैं, जिनसे आप ज़्यादा तेज़ी से सीखते हैं और सीखी गई बातों को ज़्यादा याद रख पाते हैं। इसकी कुंजी है जुड़ाव। हमारी नीति इस पुरानी कहावत का अनुसरण करती है, आप जो सुनते हैं उसे भूल जाते हैं, आप जो देखते हैं उसे याद रखते हैं, आप जो करते हैं उसे समझ जाते हैं। अब मैं आपसे यह कहना चाहूँगा कि जब आप इस पुस्तक के हर प्रमुख सिद्धांत के अंत में पहुंचें तो हर बार अपना हाथ दिल पर रखकर एक घोषणा करें, फिर अपनी तर्जनी से सिर को छूकर एक और घोषणा करें। घोषणा क्या है? यह एक सकारात्मक कथन है जिसे आप जोर से बोलते हैं। घोषणाएं आखिर इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि हर चीज एक ही तत्व से बनी है, ऊर्जा। यानी सारी ऊर्जा तरंगों और कंपनियों में यात्रा करती है। इसलिए आपकी हर घोषणा के कंपनों की निश्चित फ्रीक्वेंसी होती है। जब आप जोर से घोषणा करते हैं तो इसकी ऊर्जा आपके शरीर की कोशिकाओं में कंपन करती है और उसी समय आप अपना शरीर छूकर आप उसकी अनूठी गूंज महसूस कर सकते हैं। घोषणाएं न सिर्फ ब्रह्मांड को एक निश्चित संदेश भेजती है, बल्कि वो आपके अवचेतन मन को भी सशक्त संदेश भेजती है। घोषणा और संकल्प के बीच जरा सा ही अंतर है, लेकिन मेरे हिसाब से यह बेहद महत्वपूर्ण है। संकल्प की परिभाषा है एक सकारात्मक कथन जो यह दावा करता है कि जिस लक्ष्य को आप हासिल करना चाहते हैं वह पहले से ही हासिल हो चुका है। घोषणा की परिभाषा है किसी खास काम को करने या किसी खास लक्ष्य को पाने का पक्का इरादा व्यक्त करना। संकल्प में यह दावा निहित होता है कि लक्ष्य तो पहले ही हासिल हो चुका है। मैं संकल्पों का समर्थक नहीं हूँ, क्योंकि अक्सर जब हम किसी ऐसी चीज को सच कहते हैं जो वर्तमान में सच नहीं है, तो तुरंत ही हमारे दिमाग में एक धीमी आवाज कहने लगती है, यह सच नहीं है, यह झूठ है, बकवास है। दूसरी तरफ घोषणा में ऐसा नहीं कहा जाता कि यह सच है। इसमें तो सिर्फ यह बताया जाता है कि हम किसी काम को करने या कुछ बनने का इरादा रखते हैं। धीमी आवाज इसे मान सकती है क्योंकि हम यह नहीं कह रहे हैं कि वह वर्तमान में सच है, हम तो सिर्फ यह कह रहे हैं कि भविष्य में हमारा यह इरादा है। घोषणा आधिकारिक होती है। यह ब्रह्मांड और आपके शरीर में ऊर्जा का औपचारिक कथन है। परिभाषा का एक और महत्वपूर्ण शब्द है काम। आपको अपने इरादे को हकीकत में बदलने के लिए सभी आवश्यक काम करने होंगे। मेरी सलाह है कि आप हर दिन सुबह सुबह और रात को अपनी घोषणाएं जोर से करें। आईने में देखकर घोषणा करने से इसका प्रभाव और भी बढ़ जाएगा। मुझे मानना होगा कि जब मैंने अपनी पहली बार इसके बारे में सुना तो मैंने कहा था संभव ही नहीं है। यह घोषणा तो झमेला, मुझे तो झूठे सपने जैसा लगता है। लेकिन क्योंकि मैं उस वक्त दिवालिया था, इसलिए मैंने फैसला किया कि क्या फ़र्क पड़ता है, इससे मुझे कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है। फिर मैं नियमित घोषणाएं करने लगा। अब मैं अमीर बन चुका हूँ। इस बात में कोई हैरानी नहीं होनी चाहिए कि मुझे घोषणाओं के असरदार और कारगर होने का पूरा यकीन है। सच तो यह है कि मैं दोषदर्शी और दिवालिया रहने के बजाय झूठा सपना देखकर अमीर बनना चाहूँगा। आपका क्या ख्याल है? यह कहने के बाद मैं आपको आमंत्रित करता हूं कि आप अपना दायां हाथ दिल पर रखकर नीचे दी गई घोषणाएं दोहराएं। घोषणा, मेरी अंदरूनी दुनिया से ही मेरी बाहरी दुनिया उत्पन्न होती है। अब अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। मैं आपको विशेष बोनस देना चाहता हूं। अगर आप www.millionairesminds.com website पर जाकर फ्री बुक बाउंस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस पुस्तक की सभी घोषणाओं की मुफ्त सूची मिलेगी जो सुंदर लिखावट में है। आप इसे प्रिंट करवा सकते हैं और मड़वा भी सकते हैं। धन का आपका ब्लूप्रिंट क्या है और यह कैसे काम करता है? रेडियो या टीवी पर मैं अक्सर यह कहता हूं कि मुझे पाँच मिनट का समय दें, मैं आपकी पूरी ज़िंदगी की आर्थिक स्थिति की भविष्यवाणी कर सकता हूं। यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है कि मुझे पाँच मिनट का समय दें, मैं आपकी पूरी ज़िंदगी की आर्थिक स्थिति की भविष्यवाणी कर सकता हूँ। कैसे? छोटी सी बातचीत में मैं आपके धन और सफलता के ब्लूप्रिंट को पहचान सकता हूँ। हम में से हर एक के पास धन और सफलता का व्यक्तिगत ब्लूप्रिंट होता है जो हमारे अवचेतन मन में छिपा होता है, और यह ब्लूप्रिंट आपकी वित्तीय तकदीर को जितना तय करता है उतना और किसी चीज़ से नहीं करता। धन का ब्लूप्रिंट क्या है? यह किसी मकान के ब्लूप्रिंट जैसा ही होता है, यानी उस खास मकान की पहले से ही बनी योजना या डिजाइन। इसी तरह आपके धन का ब्लूप्रिंट धन के मामले में आपकी पहले से बनी योजना या प्रोग्राम है। अब मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण फॉर्मूला बताना चाहता हूँ। यह फॉर्मूला यह तय करता है कि आप अपनी वास्तविक और दौलत किस तरह से उत्पन्न करते हैं। मानवीय क्षमता के क्षेत्र में कई बहुत सम्मानीय शिक्षकों ने इस फॉर्मूले को अपने शिक्षण की बुनियाद बनाया है। इसे प्रकटीकरण की प्रक्रिया कहा जाता है और यह फॉर्मूला है T F A R. T stand for thought, F for feeling, A for action and R for results.
यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है, विचार भावनाओं तक ले जाते हैं, भावनाएँ कार्यों तक ले जाती है, कार्य परिणामों तक ले जाते हैं। आपका वित्तीय ब्लूप्रिंट धन के क्षेत्र में आपके विचारों, भावनाओं और कार्यों के तालमेल का परिणाम है। तो धन का आपका ब्लूप्रिंट कैसे बनता है? जवाब आसान है। आपका वित्तीय ब्लूप्रिंट मुख्यतः उस जानकारी या प्रोग्रामिंग से बनता है जो आपको अतीत में मिली है, खासतौर पर बचपन में। इस प्रोग्रामिंग या कंडीशनिंग के मूल स्रोत हैं। ज़्यादातर लोगों के मामले में इस सूची में उनके माता पिता, अभिभावक भाई बहन दोस्त, सम्मानित लोग, शिक्षक, धर्मगुरु, मीडिया और संस्कृति शामिल होंगी। आइए संस्कृति के बारे में विचार करें। क्या यह सच नहीं है कि कुछ संस्कृतियों में धन के बारे में सोचने और काम करने का एक निश्चित तरीका होता है, जबकि दूसरी संस्कृति की इस बारे में अलग नीति होती है? क्या आप सोचते हैं कि बच्चा माँ के पेट से पैसे के बारे में अपना नज़रिया लेकर आता है, या फिर हर बच्चे को यह सिखाया जाता है कि धन के बारे में उसे कैसा नज़रिया रखना चाहिए? आपका अंदाज़ा सही है। हर बच्चे को सिखाया जाता है कि धन के बारे में कैसे सोचा जाए और कैसे काम किया जाए। यही आपके बारे में भी है, मेरे बारे में भी, हर एक के बारे में सच है। आपको यह सिखाया गया है कि पैसे के बारे में कैसे सोचना और काम करना है। यह सिखाई गई बातें आपकी कंडीशनिंग कर देती है और आपको एक सांचे में ढाल देती है। यह आपकी स्वचलित प्रतिक्रियाएँ बन जाती है जो ज़िंदगी भर चलती है। ज़ाहिर है, यह तब तक होगा जब तक कि आप बीच में हस्तक्षेप करके अपने मस्तिष्क की दौलत की फाइलों को बदल ना लें। हम इस पुस्तक में ठीक यही करने जा रहे हैं। हम हर साल हज़ारों लोगों के लिए यही काम करते हैं। मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में हम इस काम को ज़्यादा गहरे और ज़्यादा स्थायी स्तर पर करते हैं। हमने पहले कहा था कि विचार भावनाओं तक ले जाते हैं, भावनाएँ कार्यों तक और कार्य परिणामों तक। तो एक दिलचस्प सवाल उठता है, आपके विचार कहाँ से उत्पन्न होते हैं? आप दूसरे व्यक्ति से अलग क्यों सोचते हैं? आपके विचार उन जानकारी की फाइलों से उत्पन्न होते हैं जो आपके दिमाग की अलमारियों में होती है। और यह जानकारी कहाँ से आती है? यह आपके अतीत की प्रोग्रामिंग से आती है। यह सच है, आपके अतीत की कंडीशनिंग आपके दिमाग में आने वाले हर विचार को तय करती है, इसलिए अक्सर इसे कंडीश कंडीशन्ड मस्तिष्क कहा जाता है। इस स्तर के आधार पर हम अब अपनी प्रकटीकरण की प्रक्रिया को नीचे दिए गए तरीके से संशोधित कर रहे हैं। P T F A R आपकी प्रोग्रामिंग, पी आपके विचार, टी थॉट्स, को उत्पन्न करती है। आपके विचार आपकी भावनाओं मतलब फीलिंग्स को उत्पन्न करती है। आपकी भावनाएँ आपके कार्यों को मतलब एक्शन को उत्पन्न करती है। आपके कार्य आपके परिणामों मतलब रिजल्ट्स को उत्पन्न करती है। इसलिए पर्सनल कंप्यूटर की तरह ही आप भी अपनी प्रोग्रामिंग बदलकर अपने परिणामों को बदलने की दिशा में पहला अनिवार्य कदम उठा लें। हमारी कंडीशनिंग किस तरह होती है, हम जीवन के हर क्षेत्र में, जिसमें धन भी शामिल है, तीन मूल तरीकों से कंडीशन होते हैं। शाब्दिक प्रोग्रामिंग, आपने बचपन में क्या सुना था? मॉडलिंग, अनुसरण, आपने बचपन में क्या देखा था? विशेष घटनाएँ, आपने बचपन में क्या अनुभव किया था? कंडीशनिंग के इन तीन पहलुओं को समझना बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आइए हम इन पर विस्तार से विचार कर लेते हैं। इस पुस्तक के खंड दो में आप सीखेंगे कि आप दौलत और सफलता के लिए खुद को सही तरीके से कंडीशन कैसे कर सकते हैं। पहला प्रभाव, शाब्दिक प्रोग्रामिंग। हम शाब्दिक प्रोग्रामिंग से शुरू करते हैं। बड़े होते समय आपने धन, दौलत और अमीर लोगों के बारे में क्या सुना था? क्या आपने इस तरह के वाक्य सुने थे? पैसा ही सारी बुराई की जड़ है, मुसीबत के समय के लिए पैसे बचाएँ, अमीर लोग लालची होते हैं, अमीर लोग अपराधी होते हैं, अमीर लोग बदमाश होते हैं, पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, पैसा पेड़ों पर नहीं उगता, आप एक साथ अमीर और आध्यात्मिक नहीं हो सकते हैं, पैसा खुशी नहीं खरीद सकता, पैसा गंदा होता है, अमीर ज़्यादा अमीर बनते हैं और गरीब ज़्यादा गरीब, पैसा हम जैसे लोगों के लिए नहीं है, हर कोई अमीर नहीं बन सकता, कभी पर्याप्त नहीं रहता और सबसे मशहूर वाक्य, हम इसका खर्चा नहीं उठा सकते। घर में जब भी अपने पिताजी से पैसा माँगता था तो वो चिल्ला पड़ते थे, मैं किस चीज़ से बना हूँ, पैसे से? मैं मजाक में कहता था, काश ऐसा होता, मैं आपकी एक बांह, एक हाथ, एक उंगली ले लेता। मेरे इस मजाक पर वो एक बार भी नहीं हंसे। यही असली मुद्दा है। आपके पैसे के बारे में बचपन में जो भी सुना है वह सब आपके अवचेतन मस्तिष्क के उस ब्लूप्रिंट में रहता है जो आपके वित्तीय जीवन को चला रहा है। शाब्दिक कंडीशन बहुत शक्तिशाली होती है। उदाहरण के लिए, एक बार मेरा तीन साल का बेटा जैसे भागता हुआ मेरे पास आया और रोमांचित स्वर में बोला, डैडी, हम निंजा टर्टल मूवी देखने चलते हैं, यह पास में ही चल रही है। मुझे सपने में भी अंदाजा नहीं था कि इतने छोटे बच्चे को भूगोल का इतना ज्ञान कैसे हो सकता है। कुछ घंटे बाद मुझे टीवी विज्ञापन में जवाब मिल गया।
जिसमें फ़िल्म के विज्ञापन के नीचे यह लाइन लिखी थी, अब आपके करीबी थिएटर में चल रही है। शाब्दिक कंडीशन की शक्ति की एक और मिसाल हमारे मिलियनेयर माइंड सेमिनार का एक प्रतिभागी है। स्टीफन को पैसे कमाने में कोई समस्या नहीं आती थी, उसे तो पैसे को रोक कर रखने में समस्या आती थी। जिस वक्त स्टीफन कोर्स में आया, वो हर साल आठ लाख डॉलर कमा रहा था और पिछले नौ साल से इतना ही कमा रहा था, लेकिन इसके बाद भी उसका खर्च खींच तान कर चलता था। किसी न किसी तरह वो अपने पैसे को खर्च करने, उधार देने या गलत निवेश निर्णय लेकर गंवा देने में कामयाब हो जाता था। कारण चाहे जो भी हो, उसकी कुल जमा पूंजी शून्य थी। स्टीफन ने हमें बताया कि उसके बचपन में उसकी माँ अक्सर कहती थी, अमीर लोग लालची होते हैं, वो गरीबों का खून पसीने की कमाई हड़प कर दौलतमंद बनते हैं। इंसान के पास काम चलाने लायक पैसा ही होना चाहिए। इसके बाद अगर आप पैसे बचाते हैं तो आप सुअर हैं। स्टीफन के अवचेतन मन में क्या चल रहा था यह पता लगाने के लिए रॉकेट साइंटिस्ट होने की ज़रूरत नहीं थी। कोई हैरानी नहीं थी कि वह कड़का था। उसकी माँ ने शाब्दिक कंडीशन करके उसे यह विश्वास दिला दिया था कि अमीर लोग लालची होते हैं, इसलिए उसके मस्तिष्क में अमीर बनने का लालची होने के साथ जोड़ दिया था। ज़ाहिर है लालची होना बुरी बात है और क्योंकि वह बुरा नहीं बनना चाहता था, इसलिए अवचेतन रूप से वह अमीर भी नहीं बनना चाहता था। स्टीफन अपनी माँ से प्रेम करता था और उसकी नज़रों में बुरा नहीं बनना चाहता था। अगर वो अमीर बन जाता तो यह स्पष्ट रूप से उसकी माँ को पसंद नहीं होता, जो अमीरों को लालची मानती थी। इसलिए उसके लिए इकलौता तरीका यही था कि वह काम चलाऊ पैसे से ज़्यादा आमदनी से जैसे तैसे छुटकारा पा ले, वरना उसकी माँ उसे सुअर समझेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि अमीर बनने और माँ या किसी दूसरे व्यक्ति को पसंद के बीच चुनाव का सवाल उठने पर ज़्यादातर लोग अमीर बनने का चुनाव करेंगे। संभव ही नहीं है। मस्तिष्क इस तरह से काम नहीं करता है। निश्चित रूप से अमीर बनना तार्किक सुझाव और चुनाव दिखता है, लेकिन जब अवचेतन मस्तिष्क को गहरी भावनाओं और तर्क में से किसी एक को चुनना होता है तो वो भावनाएँ लगभग हमेशा जीतती है। हम अब अपनी कहानी की ओर लौटते हैं। कोर्स में 10 मिनट से भी कम समय में हमने कुछ बेहद प्रभावकारी अनुभवजन्य तकनीकों का प्रयोग करके स्टीफन के धन को ब्लूप्रिंट में बदल दिया। इसके बाद वो सिर्फ़ दो साल में कड़के से Millionaire बन गया। कोर्स में स्टीफन को यह समझ में आ गया कि उसके नकारात्मक विश्वास उसकी माँ के थे, उसके नहीं, और ये विश्वास उसकी माँ के अतीत की प्रोग्रामिंग पर आधारित थे। हम इसे एक कदम आगे ले गए और इससे एक ऐसी रणनीति बनवाई जिससे इसका अमीर बनना उसकी माँ को भी पसंद आए। यह सरल था। उसकी माँ को हवाई में रहना बहुत पसंद था, इसलिए स्टीफन ने माऊ के समुद्र किनारे के एक कांडो में निवेश कर दिया। वह उन्हें सर्दियों में वहाँ भेज देता है। छह महीने तक वो स्वर्ग में रहती है और वह भी। अब माँ को उसकी अमीरी पसंद है। यही नहीं, वो हर एक को बताती है कि उसका बेटा कितना उदार है। दूसरी बात, उसकी अपनी माँ से साल में छह महीने पाला नहीं पड़ता। बहुत बढ़िया। जीवन में मेरी शुरुआत धीमी रही, लेकिन इसके बाद मैं बिज़नेस में अच्छा प्रदर्शन करने लगा। अजीब बात यह थी कि शेयरों में मुझे कभी कमाई नहीं होती थी। अपने धन के ब्लूप्रिंट के बारे में जागरूक होने के बाद मुझे याद आया कि जब मैं छोटा था तो काम से लौटने के बाद हर शाम को मेरे डैडी डिनर की टेबल पर अखबार लेकर बैठते थे, शेयरों के भाव देखते थे और टेबल पर मुक्का मार के चिल्लाते थे, यह घटिया शेयर। फिर वो अगले आधे घंटे तक इस बारे में बड़बड़ाते रहते थे कि पूरा सिस्टम कितना मूर्खतापूर्ण है और शेयरों के फायदे कमाने की उम्मीद करने से ज़्यादा अच्छा तो यह रहेगा कि वो लास वेगास जाकर जुआ खेल जाएँ। अब जब आप शाब्दिक कंडीशन की शक्ति को समझ चुके हैं तो क्या आप देख सकते हैं कि शेयर बाजार में मुझे फ़ायदा ना होने में हैरानी की कोई बात नहीं थी। मेरी शाब्दिक प्रोग्रामिंग असफल होने के लिए हुई थी। मेरे मस्तिष्क को अचेतन रूप से गलत शेयर, गलत कीमत पर, गलत समय खरीदने के लिए प्रोग्राम किया गया था। क्यों? अवचेतन रूप से मेरे धन के ब्लूप्रिंट को सही साबित करने के लिए, जिसके अनुसार शेयर घटिया होते हैं। बहरहाल, जब मैंने अपने अंदर के वित्तीय बगीचे में इस विशाल जहरीले खरपतवार को खोदकर बाहर निकाल दिया तो मुझे ज़्यादा अच्छे फल मिलने लगे। जब मैंने खुद को दोबारा कंडीशन कर लिया, इसके बाद मैं जो भी शेयर खरीदता उसका भाव तत्काल बढ़ने लगता। जब से मुझे शेयर बाजार में अद्भुत सफलता मिलने लगी। हालाँकि यह अविश्वसनीय और अजीब लगता है, लेकिन जब आप वाकई समझ जाते हैं कि धन का ब्लूप्रिंट कैसे काम करता है तो यह बिल्कुल तार्किक लगने लगता है। एक बार फिर, आपकी अवचेतन कंडीशनिंग आपकी सोच को तय करती है, आपकी सोच आपके निर्णयों को तय करती है और आपके निर्णय आपके कार्यों को तय करते हैं, जो अंततः आपके परिणामों को तय करती है। परिवर्तन के चार प्रमुख तत्व हैं, जिनमें से प्रत्येक आपके वित्तीय ब्लूप्रिंट की दोबारा प्रोग्रामिंग के लिए अनिवार्य है। यह तत्व साधारण लेकिन बहुत शक्तिशाली है। परिवर्तन का पहला तत्व है जागरूकता। आप किसी चीज को तब तक नहीं बदल सकते जब तक आपको इसके अस्तित्व का पता ना हो। परिवर्तन का दूसरा तत्व है समझ। आपका सोचने का तरीका कहाँ उत्पन्न हुआ, यह समझने से आपको यह जान सकते हैं कि बाहर आपको ऐसे परिणाम क्यों मिल रहे हैं? परिवर्तन का तीसरा तत्व है अलगाव। जब आपको एहसास हो जाता है कि यह सोचने का तरीका आपका नहीं किसी दूसरे का है तो आप खुद को उससे अलग कर सकते हैं और यह चुनाव कर सकते हैं कि उसे आगे जारी रखा जाए या छोड़ दिया जाए। इसके लिए आपको इस बात पर विचार करना होगा कि आप आज कहाँ हैं और आने वाले कल में कहाँ पहुँचना चाहते हैं। आप सोचने के इस तरीके को निरीक्षण करके इसकी हकीकत देख सकते हैं। आप जान जाते हैं कि यह जानकारी की ऐसी फाइलें हैं जो आपके दिमाग में बहुत बहुत पहले से रखी हुई है और हो सकता है कि अब वो सच्ची या महत्वपूर्ण ना हो। परिवर्तन का चौथा तत्व है रिकंडीशनिंग। हम इस पुस्तक के खंड दो में इस प्रक्रिया को शुरू करेंगे। वहाँ हम आपको दौलत पैदा करने वाली मानसिक फाइलें देंगे। अगर आप एक कदम आगे जाना चाहें तो मैं आपको अपने मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में भाग लेने के लिए आमंत्रित करता हूँ। यहाँ आपको प्रभावी अनुभवजन्य तकनीकों की श्रृंखला से गुजारा जाता है। यह तकनीकें आपके अवचेतन को सूक्ष्म तरीके से हमेशा के लिए बदल देंगी। इसमें आपका मस्तिष्क धन और सफलता के संदर्भ में सकारात्मक प्रतिक्रिया करने के लिए रिकंडीशन हो जाएगा। स्थायी परिवर्तन के लिए निरंतरता और सतत समर्थन ही महत्वपूर्ण है। इसलिए मैं आपको एक और तोहफा देना चाहूँगा। अगर आप www.millionairemindbook.com website पर जाएँ और फ्री बुक बाउंस पर क्लिक करें तो आप मिलियनेयर माइंड के थॉट्स ऑफ़ द वीक के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हर सप्ताह आपको एक गूढ़ सबक मिलेगा जो सफल होने में आपकी मदद करता है। हम शाब्दिक कंडीशन की चर्चा पर दोबारा लौटते हैं। अब हम बताते हैं कि आप धन के अपने ब्लूप्रिंट को सुधारने के लिए इसी वक्त कौन से कदम उठा सकते हैं। परिवर्तन के कदम, शाब्दिक प्रोग्रामिंग। एक, जागरूकता। बचपन में धन, दौलत और अमीर लोगों के बारे में सुनी सभी बातें लिख लें। दो, समझ। यह भी लिख लें कि आपके हिसाब से इन बातों ने आपके वित्तीय जीवन को अब तक किस तरह प्रभावित किया है। तीन, अलगाव। क्या आप देख सकते हैं कि यह विचार आपने सिर्फ़ सीखे हैं, ये आपके शरीर या मूलभूत अस्तित्व का हिस्सा नहीं है? क्या आप देख सकते हैं कि इस समय आप इन विचारों को बदलने का चुनाव कर सकते हैं? चार, घोषणा। अपना हाथ दिल पर रख कर कहें, धन के बारे में मैंने जो भी सुना था, उसका सच होना ज़रूरी नहीं है। मैं सोचने के नए तरीके अपनाने का विकल्प चुनता हूँ, जो मेरे सुख और सफलता को बढ़ाते हैं। अब सिर छू कर कहें, मेरे पास मिलेनियर मस्तिष्क है।
दूसरा प्रभाव, मॉडलिंग। जिस दूसरे तरीके में हम कंडीशन किया जाता है, वो है मॉडलिंग। जब आप बड़े हो रहे थे तो पैसे के मामले में आपके माता पिता या अभिभावक कैसे थे? क्या उनमें से एक ने या दो ने अपने धन का अच्छा प्रबंध किया था या खराब प्रबंध किया? वो फिजूल खर्च थे या मितव्ययी? वो चतुर निवेशक थे या निवेश ही नहीं करते थे? वो जोखिम लेने वाले थे या सुरक्षित मानसिकता वाले थे? उनके पास पैसा टिका रहता था या फिर पैसे के मामले में हमेशा उतार उतार चढ़ाव का सिलसिला चलता रहता था? आपके परिवार में पैसा आसानी से आता था या फिर इसके लिए हमेशा संघर्ष करना पड़ता था? पैसा आपके परिवार में खुशी का स्रोत था या फिर इसे लेकर हमेशा बहस होती रहती थी? यह जानकारी महत्वपूर्ण है। शायद आपने यह कहावत सुनी होगी कि बंदर जैसा देखते हैं वैसा ही करते हैं। इंसान भी ज़्यादा पीछे नहीं है। बचपन में हम हर चीज़ अनुसरण से ही सीखते हैं। हालाँकि हम में से ज़्यादातर लोग इस बात को स्वीकार नहीं करना चाहेंगे, लेकिन इस पुरानी कहावत में काफ़ी सच्चाई है, सेब पेड़ से ज़्यादा दूर नहीं गिरता है। इससे मुझे एक औरत की कहानी याद आती है जो डिनर के लिए हैम पका, पकाते समय अपने दोनों सिरे काट देती थी। एक दिन यह देखकर उसका पति हैरान हो गया और उससे पूछा कि वह दोनों सिरे क्यों काटती है। पत्नी का जवाब था, मेरी माँ भी इसी तरह पकाती थी। संयोग की बात है कि उस औरत की माँ डिनर के लिए उस रात को उनके घर आ रही थी। उन दोनों ने उनसे पूछा कि वह हैम के दोनों सिरे क्यों काटती है। माँ ने जवाब दिया था, मेरी माँ इसी तरह पकाती थी। यह सुनकर उन्होंने नानी से फोन कर पूछने का फैसला लिया और पूछा कि वो हैम के दोनों सिर क्यों काटती है। उनका जवाब था, क्योंकि मेरी कढ़ाई बहुत छोटी थी। सबक यह है कि आमतौर पर हम धन के क्षेत्र में अपने माता या पिता या दोनों के तालमेल के अनुरूप होते हैं। उदाहरण के लिए, मेरे डैडी उद्यमी थे। वो भवन निर्माण के व्यवसाय में थे। वो हर प्रोजेक्ट्स में एक दर्जन से लेकर सौ मकान तक बनाते थे। हर प्रोजेक्ट में ढेर सारा पैसा लगाना पड़ता था। डैडी घर की सारी पूंजी लगा देते थे और बैंक से भी भारी कर्जा ले लेते थे। हम सब तब कड़के में ही रहते थे जब तक कि सारे मकान बिक नहीं जाते थे और नगद नहीं आ जाता था। परिणाम स्वरूप हर प्रोजेक्ट के शुरू होते समय हमारे पास पैसा नहीं रहता था और हम गले तक कर्ज में डूब जाते थे। जैसा कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस दौरान डैडी का मूड कोई खास अच्छा नहीं रहता था और ना ही वो उदारता के मूड में रहते थे। अगर मैं उनसे चवन्नी की भी कोई चीज़ माँगता था तो वो हमेशा उनका जवाब होता था, मैं किस चीज़ से बना हूँ, पैसे से? क्या तुम पागल हो गए हो? जाहिर है मुझे ढेला भी नहीं मिलता था, बल्कि मुझसे दोबारा मांगने के बारे में सोचना भी मत कहती कोप दृष्टि मिलती थी। मुझे यकीन है कि आपको भी कभी ना कभी इस तरह का अनुभव हुआ होगा। यह सिलसिला एक दो साल तक चलता रहता था, जब तक कि मकान अंततः बिक नहीं जाते थे। फिर हमारे घर पैसों की बरसात होने लगती थी। अचानक डैडी बिल्कुल बदल जाते थे। वो खुश, दयालु और बहुत उदार हो जाते थे। वो आकर मुझसे पूछते थे कि क्या मुझे कुछ पैसे चाहिए? मेरे मन में तो आता था कि मैं उन्हें उनकी कोप दृष्टि वापस लौटा दूँ, लेकिन मैं इतना मूर्ख नहीं था, इसलिए मैं बस आंखें मटकाकर कह देता था, हाँ डैडी, धन्यवाद। फिर हमारी ज़िंदगी अच्छी तरह से चलती थी, जब तक कि वह भयंकर दिन नहीं आ जाता था जब डैडी घर आकर यह घोषणा करते थे कि मुझे एक अच्छी ज़मीन मिल गई है, हम वहाँ पर मकान बनाने जा रहे हैं। मुझे अच्छी तरह याद है, यह सुनकर मैं कहता था, बहुत बढ़िया डैडी, शुभकामनाएं। हालांकि मेरा दिल डूब जाता था क्योंकि मैं जानता था कि इसके बाद जीवन कितना संघर्षपूर्ण होगा। यह सिलसिला मेरी छः साल की उम्र से लेकर तब तक लगातार चलता रहा जब तक मैं 21 साल की उम्र में हमेशा के लिए अपने माता पिता का घर नहीं छोड़ दिया। फिर यह सिलसिला थम गया, या कम से कम मुझे ऐसा ही लगा था। 21 साल की उम्र में मैंने पढ़ाई पूरी की और जैसा आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा, बिल्डर बन गया। मैं प्रोजेक्ट्स वाले अन्य व्यवसायों में भी गया। ना जाने क्यों थोड़े पैसे कमाने के कुछ समय बाद ही मैं दोबारा कड़का हो जाता था। मैं दूसरे बिजनेस में छलांग लगा देता था और खुद को दुनिया के शिखर पर समझने लगता था, लेकिन साल भर बाद ही मैं खाई में पहुंच जाता था। उतार चढ़ाव का यह सिलसिला लगभग दस साल तक चलता रहा। तब जाकर मुझे एहसास हुआ कि शायद समस्या मेरा चुना हुआ बिजनेस नहीं है, मेरे चुने हुए पार्टनर्स नहीं है, मेरे कर्मचारी, अर्थव्यवस्था या स्थिति या अच्छी स्थिति में छुट्टी मनाने या आराम करने का निर्णय नहीं है। मैं आखिरकार पहचान गया कि शायद मैं अचेतन रूप से अपने डैडी की उतार चढ़ाव भरी आमदनी के पैटर्न को दोहरा रहा था। मैं बस ईश्वर का शुक्रिया अदा कर सकता हूँ कि मैंने वो सब सीख लिया जो आप इस पुस्तक में सीख रहे हैं। मैं खुद को रिकंडीशन करके इस उतार चढ़ाव भरे मॉडल से बाहर निकला और मैंने लगातार बढ़ने वाले आमदनी हासिल की। आज जब सब कुछ अच्छा चल रहा होता है तब भी मेरे मन में व्यवसाय बदलने की सनक उठती है, लेकिन अब मेरे मस्तिष्क में एक और फाइल है जो इस भावना को देखकर कहती है, अपनी बात रखने के लिए धन्यवाद। अब हम दोहरा अपने काम पर ध्यान केंद्रित करते हैं।
एक अन्य उदाहरण ऑरलैंडो, फ्लोरिडा के मेरे सेमिनार का है। हमेशा की तरह लोग ऑटोग्राफ लेने, हेलो कहने या धन्यवाद देने के लिए एक एक करके मंच पर आ रहे थे। मैं एक बूढ़े आदमी को कभी नहीं भूल पाऊँगा क्योंकि वह सुबकता हुआ आया। वह मुश्किल से सांस ले पा रहा था और आस्तीन से अपने आँसू पोंछ रहा था। मैंने उससे पूछा कि क्या गड़बड़ हो गई है। उसने कहा, मेरी उम्र तिरसठ साल की है और मैं काफी लंबे समय से पुस्तकें पढ़ रहा हूँ और सेमिनार में जा रहा हूँ। मैंने हर वक्ता की बातें सुनी है और उनकी सिखाई गई चीजें आजमा कर देखी है। मैं शेयर बाजार, रियल एस्टेट समेत हर क्षेत्र को आजमा कर देख चुका हूँ। मैं दर्जनों बिजनेस कर चुका हूँ। मैं दोबारा यूनिवर्सिटी जाकर एमबीए कर चुका हूँ। मेरे पास आम लोगों से दस गुना ज्यादा ज्ञान है, लेकिन मैं आज तक कभी आर्थिक दृष्टि से सफल नहीं हो पाया। मेरी शुरुआत हमेशा अच्छी होती है, लेकिन अंत में मैं खाली हाथ ही रह जाता हूँ। इतने बरसों में मुझे इसका कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। मैं सोचता था कि शायद मैं मूर्ख हूँ, लेकिन आज सब कुछ बदल गया। आपकी बातें सुनने और आपके बताए गए काम के कारण मुझे आखिरकार सच्चाई पता चल गई। मुझमें कोई गड़बड़ नहीं है। मेरे दिमाग में तो मेरे डैडी का धन का ब्लूप्रिंट था और वही मेरे निराश होने का कारण था। मेरे डैडी ने मंदी के युग का सामना किया था। हर दिन वो काम खोजने या सामान बेचने की कोशिश करते थे, लेकिन शाम को खाली हाथ घर लौटते थे। काश मुझे 40 साल पहले मॉडलिंग और धन संबंधी कंडीशन के बारे में पता चल जाता। मेरा इतना सारा वक्त, ज्ञान और सीखना तो बर्बाद नहीं होता। इसके साथ वो फूट फूट कर रोने लगा। मैंने जवाब दिया, ज्ञान पाने में आपने जो समय लगाया है वह बर्बाद कहाँ हुआ है? यह ज्ञान तो सिर्फ आपके मस्तिष्क में सोया हुआ है। यह तो मस्तिष्क बैंक में इंतजार कर रहा है, अवसर के बाहर निकलने का इंतजार कर रहा है। अब जबकि आपने सफलता का ब्लूप्रिंट बना लिया है तो आपकी सीखी हर चीज काम आ सकती है और आप बड़ी तेजी से सफलता के आकाश में पहुँच सकते हैं। हम में से ज्यादातर लोग सब सच्चाई सुनते हैं तो जान जाते हैं। वह आदमी दोबारा बेहतर महसूस करने लगा और गहरी सांस लेने लगा। फिर उसने चेहरे पर एक चौड़ी मुस्कान दिखाई। उसने मुझे जोर से गले लगाकर कहा, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। आखिरी बार जब मुझे उस आदमी की चिट्ठी मिली थी तो उसके जीवन में हर चीज बहुत अच्छी चल रही थी। पिछले 18 महीने में वो इतनी सारी दौलत कमा चुका था जितनी उसने पिछले 18 साल में भी नहीं जोड़ी थी। मुझे सुनकर बहुत अच्छा लगा। हो सकता है आपके पास दुनिया का सारा ज्ञान और योग्यता हो, लेकिन अगर आपका ब्लूप्रिंट सफलता के लिए निर्धारित नहीं है तो आप वित्तीय दृष्टि से असफल ही रहेंगे। अक्सर हमारे सेमिनारों में ऐसे प्रतिभागी आते हैं जिनके माता पिता द्वितीय विश्व युद्ध में भाग ले चुके हैं या मंदी के दौर में रह चुके हैं। उन लोगों को प्राय झटका लगता है जब उन्हें यह एहसास होता है कि उनके माता पिता के अनुभवों ने उनके धन संबंधी विश्वासों और आदतों को कितना ज़्यादा प्रभावित किया है। कुछ लोग पागलों की तरह खर्च करते हैं क्योंकि पैसा कभी भी डूब सकता है, इसलिए जब तक इसका आनंद लेने का मौका होता है तब तक ले लो। बाकी लोग इसके उल्टे रास्ते पर जाते हैं। वो अपने पैसे को दांतों से पकड़कर रखते हैं और मुश्किल समय के लिए बचाते हैं। बुद्धिमानी की सलाह, मुश्किल समय के लिए बचत करने का विचार अच्छा तो लगता है, लेकिन यह जान लें कि इससे बड़ी समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती है। हम अपने एक अन्य कोर्स में इरादे की शक्ति का सिद्धांत भी सिखाते हैं। अगर आप मुश्किल समय के लिए पैसा बचा रहे हैं तो आपको क्या मिलेगा? मुश्किल समय। इसलिए ऐसा करना छोड़ दें। मुश्किल समय के लिए पैसा बचाने के बजाय खुशहाल समय के लिए पैसा जोड़ने पर ध्यान केंद्रित करें और उस समय के लिए जोड़ें जब आप अपनी आर्थिक स्वतंत्रता जीत लेंगे। फिर इरादे के नियम के परिणाम स्वरूप आपको ठीक वही चीज मिलेगी। पहले हमने कहा था कि धन के क्षेत्र में हम में से ज़्यादातर लोग अपने एक या दो अभिभावकों के समान होते हैं, लेकिन एक सिक्के का पहलू दूसरा भी है। हम में से कुछ लोग अपने एक या दोनों अभिभावकों के बिल्कुल विपरीत हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्या क्रोध और विद्रोह जैसे शब्दों की घंटी बजती है? संक्षेप में, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप उनसे कितने नाराज हैं। दुर्भाग्य से बचपन में हम अपने माता-पिता से यह नहीं कह सकते, मम्मी डैडी आप लोग बैठ जाएं, मैं आपके साथ एक गंभीर मुद्दे पर चर्चा करना चाहता हूं। आप लोग जिस तरह से अपने पैसे या जिंदगी का प्रबंध करते हैं वह मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए बड़ा होने के बाद मैं अलग तरीके से काम करूंगा। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अच्छा, शुभ रात्रि और सुखद स्वप्न। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। इसके बजाय जब हमारे बटन दब जाते हैं तो हम आमतौर पर बौखला जाते हैं और इस तरह की बात सोचने लगते हैं, मैं आपसे नफरत करता हूँ, मैं कभी आप जैसा नहीं बनूंगा, बड़ा होकर मैं अमीर बनूंगा, फिर भी अपनी हर मनचाही चीज पा लूंगा, चाहे वो आपको पसंद हो या ना। इसके बाद हम अपने बेडरूम की तरफ भागते हैं, धड़ाम से दरवाज़ा बंद करते हैं और भड़ास निकालने के लिए अपने तकिए या किसी और चीज़ पर मुक्के मारने लगते हैं। गरीब परिवार में पले कई लोग को लेकर नाराज और विद्रोही हो जाते हैं। अक्सर वो या तो घर से निकलने के बाद अमीर बन जाते हैं या कम से कम उनमें ऐसा करने की प्रेरणा होती है। लेकिन एक छोटी सी दिक्कत आती है जो दरअसल बहुत बड़ी दिक्कत बन जाती है। यह लोग चाहे जितने अमीर बन जाएं या सफल बनने के लिए कितनी ही मेहनत कर लें, आमतौर पर वो सुखी नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी अमीरी या पैसे कमाने की प्रेरणा की जड़ में गुस्सा या चिढ़ है। परिणाम स्वरूप उनके दिमाग में पैसे और गुस्से की बीच कड़ी जुड़ जाती है। ऐसे लोग जितना पैसा कमाते हैं, उनका गुस्सा उतना ही बढ़ता जाता है। आखिरकार उच्चतर स्वरूप हायर सेल्फ कहलाता है, मैं अब गुस्से और तनाव से थक चुका हूँ, मैं शांति और खुशी चाहता हूँ। इस पर वो गुस्से और पैसे की कड़ी जोड़ने वाले मस्तिष्क से पूछते हैं कि इस स्थिति में क्या करना चाहिए। उनका मस्तिष्क तत्काल जवाब देता है, अब तुम्हें गुस्सा छोड़ना चाहिए तो अपने पैसे से भी छुटकारा पाना होगा। तो वो वैसा ही करते हैं। वो अवचेतन रूप से अपने पैसे से छुटकारा पा लेते हैं। वो फिजूल खर्ची कर बैठते हैं या निवेश का गलत निर्णय ले लेते हैं या वित्तीय रूप से तबाह कर देने वाला तलाक ले लेते हैं या अपनी सफलता को किसी दूसरे तरीके से बर्बाद कर लेते हैं। लेकिन कम से कम अब वो सुखी तो हैं। सही नहीं, गलत। स्थितियां और बिगड़ जाती है क्योंकि अब वो सिर्फ गुस्सा नहीं है, अब वो गुस्सा और दिवालिया दोनों है। उन्होंने गलत चीज से छुटकारा पा लिया है। गुस्से के बजाय उन्होंने पैसे से छुटकारा पा लिया है, जड़ के बजाय फल से छुटकारा पा लिया है। बहरहाल, अपने माता पिता के प्रति उनकी नाराजगी ही असली मुद्दा है और हमेशा था। जब तक उस गुस्से का समाधान नहीं निकलेगा, तब तक वो कभी सचमुच सुख या शांत नहीं रह सकते, चाहे उनके पास कितना भी पैसा क्यों ना हो। पैसा कमाने या सफलता पाने का अपना कारण या प्रेरणा बेहद महत्वपूर्ण है। अगर पैसे या सफलता की प्रेरणा की जड़ नकारात्मक है, जैसे डर, गुस्सा या खुद को साबित करने की जरूरत, तो पैसा आपको कभी सुख नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि आप इनमें से किसी भी मुद्दे को पैसे से नहीं सुलझा सकते। मिसाल के तौर पर डर को ही लीजिए। अपने सेमिनारों में मैं लोगों से पूछता हूँ, आप में से कितने लोग मानते हैं कि डर आपके लिए सफलता की मूल प्रेरणा है? ज़्यादातर लोग अपने हाथ नहीं उठाते। बहरहाल, इसके बाद मैं पूछता हूँ, आप में से कितने लोग मानते हैं कि सुरक्षा आपके लिए सफलता का मुख्य प्रेरणा है? लगभग हर हाथ व्यक्ति का ऊपर उठ जाता है। लेकिन एक बात समझ लें, सुरक्षा और डर एक ही चीज से प्रेरित होते हैं। सुरक्षा की चाह असुरक्षा से उत्पन्न होती है, जिसका आधार डर है। तो क्या ज्यादा पैसे से डर चला जाएगा? काश ऐसा होता, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। क्यों? क्योंकि पैसा समस्या की जड़ नहीं है। समस्या की जड़ तो डर है। इससे भी बुरी बात यह है कि डर सिर्फ समस्या नहीं है, यह तो एक आदत है। इसलिए ज़्यादा पैसा कमा लेने के बाद हमारे डर का सिर्फ प्रकार बदलता है। कड़की के दौर में हमें सबसे ज़्यादा डर यह लगता है कि हम कभी सफल नहीं हो पाएंगे या हमारे पास पर्याप्त पैसा नहीं रहेगा। सफल होने के बाद हमारा डर आमतौर पर बदलकर यह हो जाता है, अगर मेरी कमाई सारी दौलत चली गई तो क्या होगा, या हर व्यक्ति की निगाह मेरी दौलत पर है, या मुझे ढेर सारा टैक्स देना पड़ेगा। संक्षेप में, जब हम मुद्दे की जड़ तक नहीं पहुँचते हैं और डर को ख़त्म नहीं करते हैं, तब तक चाहे कितना भी पैसा आ जाए कोई फ़ायदा नहीं है। जाहिर है, अगर हमारे पास विकल्प मौजूद हो तो हम में से ज़्यादातर लोग दौलतमंद बनने के बाद उसे गंवाने का विकल्प चुनेंगे, बजाय इसके कि हमारे पास बिल्कुल भी पैसा ना हो। लेकिन दोनों ही तरीके ज़्यादा समझदारी भरे नहीं है। कई लोग को वित्तीय सफलता पाने की प्रेरणा खुद को पर्याप्त अच्छा साबित करने की चाह से मिलती है। इस पुस्तक के खंड दो में हम इस चुनौती पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन फिलहाल बस इतना समझ लें कि ढेर सारी दौलत को आपको पर्याप्त अच्छा साबित नहीं कर सकती। पैसा आपको वह नहीं बना सकता जो आप पहले से नहीं हैं। एक बार फिर डर की तरह ही हमेशा खुद को साबित करने का मुद्दा आपकी स्वाभाविक जीवन शैली बन सकता है। आपको यह एहसास ही नहीं होता कि यह आपको भगाया जा रहा है। आप खुद को बहुत सफल, मेहनती, संकल्पवान मानते हैं और ये सारे गुण अच्छे हैं। इकलौता सवाल है क्यों? वह मूल इंजन क्या है जो इन सबको चला रहा है? जो लोग खुद को पर्याप्त अच्छा साबित करने की प्रेरणा से संचलित होते हैं, उन्हें ढेर सारा पैसा भी अंदरूनी दर्द से राहत नहीं दे सकता। वो हमेशा यह सोचते रहेंगे कि वो और उनके जीवन की हर चीज़ पर्याप्त अच्छी नहीं है। पैसा या किसी भी चीज़ की कितनी ही मात्रा ऐसे लोगों के लिए कभी भी पर्याप्त नहीं होगी जो महसूस करते हैं कि वो खुद पर्याप्त अच्छे नहीं है। एक बार फिर यह सब आप पर निर्भर है। याद रखें, आपका बाहरी संसार आपके अंदरूनी संसार का प्रतिबिंब है। अगर आपको यकीन है कि आपके पास पर्याप्त नहीं है तो आप इस तो आप इस विश्वास को सही साबित करते हुए उस वास्तविकता को उत्पन्न करेंगे जिनमें आपके पास पर्याप्त नहीं होगा। दूसरी ओर, अगर आप यकीन करते हैं कि आपके पास पर्याप्त है तो आप इस विश्वास को सही साबित करते हुए प्रचुरता उत्पन्न कर लेंगे। क्यों? क्योंकि आपकी जड़ प्रचुरता है और यह आपकी स्वाभाविक जीवन शैली बन जाएगी। गुस्से, डर और खुद को साबित करने जैसी चीज़ों को पैसे की प्रेरणा ना बनाएं। इसके बजाय आप उद्देश्य, योगदान और खुशी की नई प्रेरणा बना सकते हैं। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपको सुखी होने के लिए कभी भी पैसे से छुटकारा पाने की ज़रूरत नहीं होगी। विद्रोही या अपने माता पिता का विरोध होना हमेशा समस्या नहीं होती है। इसके विपरीत अगर आप विद्रोही हैं और पैसे के क्षेत्र में आपके माता पिता की आदतें खराब थी तो शायद ये अच्छा है कि आप उनकी विपरीत दिशा में चल रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आपके माता पिता सफल थे लेकिन आप उनके खिलाफ विद्रोह कर रहे हैं तो आप गंभीर आर्थिक कठिनाइयों में फंस सकते हैं। दोनों ही तरह से यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि पैसे के क्षेत्र में आप अपने माता पिता के कितने अनुरूप हैं।
परिवर्तन के कदम, मॉडलिंग मतलब अनुसरण। एक, जागरूकता। धन दौलत के मामले में अपने माता पिता की आदतों के बारे में विचार करें। लिख लें कि आप किस तरह उनसे किसके अनुरूप या किसके विपरीत हो सकते हैं। दो, समझ। अपने वित्तीय जीवन पर इससे पड़ने वाले प्रभाव को लिख लें। तीन, अलगाव। क्या आप देख सकते हैं कि यह जीवन शैली आपने सिर्फ़ सीखी है और यह आपका सच्चा स्वरूप नहीं है? क्या आप देख सकते हैं कि आपके पास इस पल बदलने का विकल्प मौजूद है? चार, घोषणा। दिल पर हाथ रखकर कहें, पैसे के क्षेत्र में मैं उनका अनुसरण कर रहा था, अब मैं अपना रास्ता खुद चुनता हूँ। अपने सिर कर छू कर कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। तीसरा प्रभाव, विशिष्ट घटनाएँ। हमारी कंडीशनिंग का तीसरा बुनियादी तरीका है विशिष्ट घटनाएँ। बचपन में धन दौलत और अमीर लोगों के मामले में आपके अनुभव कैसे थे? यह अनुभव बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह आपकी धारणाओं या भ्रमों को आकार देते हैं जिनके अनुरूप आप जी रहे हैं। आइए मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। एक महिला ऑपरेशन थिएटर में नर्स थी। वह मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में भाग लेने आई। जोशी नामक इस महिला की आमदनी तो अच्छी थी, लेकिन उसका सारा पैसा खर्च हो जाता था। जब हमने थोड़ी छानबीन की तो उसने बताया कि 11 साल की उम्र में वह अपने माता पिता और बहन के साथ एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट में गई। उसकी मम्मी, डैडी पैसों को लेकर बहस कर रहे थे। उसके डैडी खड़े होकर चिल्ला रहे थे और टेबल पर मुक्का मार रहे थे। उसे याद है कि उसके डैडी का चेहरा लाल हुआ, फिर नीला पड़ा और हार्ट अटैक के कारण वो फर्श पर गिर गए। वह स्कूल की स्विमिंग टीम में थी और उसके पास आपातकालीन चिकित्सा का प्रशिक्षण था। उसने पिता को बचाने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उन्होंने उसकी बाहें में ही दम तोड़ दिया। उस दिन के बाद से जोशी के दिमाग ने पैसे को दर्द के साथ जोड़ दिया था। कोई हैरानी नहीं कि अपने दर्द से छुटकारा पाने के लिए वो वयस्क जीवन में अचेतन रूप से अपने सारे पैसे से छुटकारा पा लेती है। यह भी दिलचस्प है कि वो नर्स बनी। क्यों? कहीं तो ऐसा तो नहीं कि वह अब भी अपने डैडी को बचाने की कोशिश कर रही है। कोर्स में हमने धन के पुराने ब्लूप्रिंट को पहचानने और बदलने में जोशी की मदद की। आज वो वित्तीय रूप से स्वतंत्र बनने की राह पर है। अब वो नर्स नहीं है। इसका मतलब यह नहीं है कि उसे वो काम पसंद नहीं था। बात सिर्फ़ इतनी है कि वह गलत कारण से नर्स बन गई थी। अब वह फाइनेंशियल प्लानर बनकर लोगों की मदद कर रही है। अब वो उन्हें परामर्श देकर यह समझा रही है कि उनके अतीत की प्रोग्रामिंग उनके वित्तीय जीवन के हर पहलू को किस तरह से प्रभावित करती है। मैं आपको एक और उदाहरण देता हूँ, जो मेरे परिवार का है। जब मेरी पत्नी आठ साल की थी तो सड़क पर आइसक्रीम वाली की घंटी सुनते ही वो भागकर अपनी मम्मी के पास जाती थी और चवन्नी मांगती थी। उसकी माँ जवाब देती थी, बेटा मेरे पास पैसे नहीं हैं, जाकर अपने डैडी से मांगो। सारे पैसे डैडी के पास ही रहते हैं। मेरी पत्नी फिर अपने डैडी से पैसे मांगती थी। वो उसे एक चवन्नी दे देते थे। वह अपना आइसक्रीम कॉर्न खरीद लाती थी और खुश हो जाती थी। हर हफ़्ते यह घटना होती थी। तो इससे मेरी पत्नी ने पैसे के बारे में क्या सीखा? पहली बात यह कि सारा पैसा मर्दों के पास रहता है। इसलिए जब हमारी शादी हो गई तो आपको क्या लगता है उसने मुझसे क्या मांगा होगा? सही सोचा, पैसा। और मैं आपको बता दूँ कि अब वह चवन्नी नहीं मांग रही थी। ना जाने कैसे उसकी मांग बढ़ गई थी। उसने दूसरी बात यह सीखी कि औरतों के पास पैसे नहीं रहते हैं। अगर उसकी माँ के पास पैसे नहीं रहते थे तो ज़ाहिर है कि उसके पास भी नहीं रहने चाहिए। इस विचार को सही साबित करने के लिए वह अचेतन रूप से अपने सारे पैसे से छुटकारा पा लेती थी। वह इसके बारे में बिल्कुल नियम से चलती थी। अगर आप उसे सौ डॉलर देते थे तो वह सौ डॉलर खर्च करती थी। अगर आप उसे दो सौ डॉलर देते थे तो वह दो सौ डॉलर खर्च करती थी। अगर आप उसे पाँच सौ डॉलर देते थे तो वह पाँच सौ डॉलर खर्च कर देती थी और अगर आप उसे एक हज़ार डॉलर देते थे तो वह एक हज़ार डॉलर खर्च कर देती थी। फिर उसने मेरे एक कोर्स में भाग लेकर लीवरेज की कला सीखी। मैंने उसे दो हज़ार डॉलर दिए, उसने दस हज़ार डॉलर खर्च कर दिए। मैंने उसे समझाने की कोशिश की, देखो, लीवरेज का मतलब है कि हमें दस हज़ार डॉलर कमाने हैं, खर्च नहीं करने हैं। ना जाने क्यों यह उसकी समझ में नहीं आया। हमारे बीच सिर्फ़ पैसे को लेकर ही लड़ाई होती थी। इसकी वजह से हमारी शादी टूटते टूटते बच गई। हम उस वक्त यह नहीं जानते थे कि पैसे के बारे में हमारे नज़रिए में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। मेरी पत्नी के लिए पैसे का मतलब था तात्कालिक खुशी। दूसरी तरफ़ मैं इस विश्वास के साथ बड़ा हुआ था कि पैसे का मतलब संग्रह करना है ताकि आर्थिक स्वतंत्रता हासिल की जा सके। जहाँ तक मेरा सवाल था, पैसा खर्च करते समय मेरी पत्नी सिर्फ़ पैसा ही खर्च नहीं करती थी, वह तो मन माफिक जीने की हमारी भावी आर्थिक स्वतंत्रता खर्च कर रही थी। और जहाँ तक उसका सवाल था, उसे खर्च करने से रोकते समय मैं उसकी ज़िंदगी की खुशी छीन रहा था। ईश्वर का शुक्र है कि हमने अपने धन के ब्लूप्रिंट को बदलने का तरीका सीख लिया। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमने विशेष रूप से अपने खुशहाल रिश्तों के लिए धन का तीसरा ब्लूप्रिंट बनाया।
डेबोरा कैमोटॉफ की सफलता की कहानी। डेबोरा कैमिटॉफ के द्वारा टी हावर एकर, विषय वित्तीय स्वतंत्रता। हार्व, आज मेरे पास निष्क्रिय आमदनी के 18 स्रोत हैं और मुझे नौकरी की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, मैं अमीर बन चुकी हूँ, लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि मेरी ज़िंदगी समृद्ध, आनंददायक और सार्थक बन गई है। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं था। पहले पैसा मुझे बोझ लगता था। मैं अपने वित्तीय मामलों का प्रबंध अजनबियों को सौंप देती थी ताकि मुझे इसकी मेहनत ना करनी पड़े। पिछली बार शेयर बाज़ार के लुढ़कने पर मेरी लगभग सारी पूंजी चली गई और मुझे इस बात का जब तक एहसास हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इससे भी बड़ी बात यह थी कि मैंने अपना आत्मसम्मान खो दिया। डर, शर्म और निराशा ने मुझे लकवा सा मार गया। मैं अपने आसपास के हर व्यक्ति से मुँह छिपाने लगी। मैं खुद को सजा देती रही जब तक कि मुझे घसीट कर मिलेनियर माइंड सेमिनार में नहीं लाया गया। उस जीवन बदलने वाले वीकेंड में मुझे अपनी शक्ति वापस मिली और मैंने अपनी वित्तीय तकदीर की बागडोर खुद संभाली। मैंने दौलत की घोषणाओं को अपनाया और अपनी पिछली गलतियों के लिए खुद को माफ़ कर दिया। मुझे पूरा विश्वास हो गया कि मैं दौलतमंद बनने की हकदार हूँ और अब मुझे अपने पैसे का प्रबंधन करने में सचमुच मज़ा आ रहा है। मैं आर्थिक रूप से स्वतंत्र हो चुकी हूँ और जानती हूँ कि मैं हमेशा स्वतंत्र रहूँगी क्योंकि मेरे पास मिलेनियर मस्तिष्क है। आपको धन्यवाद हार्व, आपको धन्यवाद। क्या यह सब कारगर है? मैं इसे इस तरह से कहना चाहूँगा। मैंने अपने जीवन में तीन चमत्कार देखे हैं। एक, मेरी बेटी का जन्म। दो, मेरे बेटे का जन्म। तीन, मेरी पत्नी और मैं अब पैसे के बारे में नहीं लड़ते। आंकड़ों से पता चलता है कि संबंधों के टूटने का सबसे बड़ा कारण पैसा है। धन संबंधी झगड़ों के पीछे सबसे बड़ा कारण पैसा नहीं, बल्कि लोगों के अलग अलग ब्लूप्रिंट्स होते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके पास कितना ज़्यादा या कम पैसा है। अगर आपका ब्लूप्रिंट सामने वाले व्यक्ति के ब्लूप्रिंट से मेल नहीं खाता है तो आप मुश्किल में हैं। यह विवाहित लोगों के लिए भी है, डेटिंग पर जाने वाले जोड़े के लिए भी, पारिवारिक रिश्तों और यहाँ तक कि बिज़नेस के सहयोगियों में भी। समझने की बात यह है कि दिक्कत पैसे की नहीं है, दिक्कत तो ब्लूप्रिंट की है। जब आप अपने पार्टनर के धन के ब्लूप्रिंट को पहचान लेते हैं तो आप ऐसा तरीका खोज सकते हैं जो आप दोनों के लिए काम करता है। आप इस बारे में जागरूक रहकर शुरुआत कर सकते हैं कि शायद आपके पार्टनर की दौलत की फाइलें आप जैसी ना हो। इस बारे में बुरा मानने के बजाय समझने की कोशिश करें। यह पता लगाने की कोशिश करें कि पैसे के क्षेत्र में आपके पार्टनर के लिए क्या महत्वपूर्ण है, उसकी प्रेरणा और डर को जानें। इस तरह आप फलों के बजाय जड़ों को देखेंगे और आपकी सफलता की संभावनाएँ बढ़ जाएगी, वरना कोई रास्ता नहीं है।
आप जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ सीखेंगे उनमें से यह है कि आपके पार्टनर के धन के ब्लूप्रिंट को कैसे पहचानें और आप दोनों अपने लिए बिल्कुल नया ब्लूप्रिंट कैसे तैयार कर सकते हैं, जो आप दोनों की मनचाही चीज़ तक पहुँचने में आपकी मदद करे। अगर आप यह कर लेते हैं तो यह किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इससे ज़्यादातर लोगों को दुख के एक बहुत बड़े कारण से छुटकारा मिल जाता है। परिवर्तन के कदम, विशिष्ट घटनाएँ। आप अपने पार्टनर के साथ यह अभ्यास कर सकते हैं। साथ बैठकर धन संबंधी अपने विचारों पर चर्चा करें। आपने बचपन में क्या सुना था, अपने परिवार में बड़ों को क्या करते देखा था और आपके साथ कौन सी भावनात्मक घटनाएँ हुई थी। इसके साथ ही यह भी पता लगाएँ कि आपके पार्टनर के लिए पैसे का दरअसल मतलब क्या है। क्या वो खुशी है, स्वतंत्रता है, सुरक्षा है या प्रतिष्ठा है। इससे आपको एक दूसरे के दौलत के वर्तमान ब्लूप्रिंट को पहचानने में मदद मिलेगी और आप इस क्षेत्र में आपकी असहमति के कारण भी पता कर सकते हैं। इसके बाद यह चर्चा करें कि आज आप अलग अलग व्यक्तियों के रूप में नहीं बल्कि पार्टनर के रूप में क्या चाहते हैं। पैसे और सफलता के बारे में अपने नज़रिए और आम लक्ष्यों पर मिलकर फैसला करें। फिर उन नज़रियों और कार्यों की सूची बनाएँ जिनके अनुरूप आप जीने के लिए राजी होते हैं। उन्हें लिख लें, उन्हें दीवार पर चिपका लें और अगर कभी कोई बहस हो तो नरमी से, बहुत नरमी से सामने वाले को याद दिलाएँ कि जब आप भावुक नहीं हैं, निष्पक्ष थे और धन के अपने पुराने ब्लूप्रिंट को गिरफ्त में नहीं थे तो आपने मिलकर क्या फैसला लिया था। एक, जागरूकता। पैसे से संबंधित बचपन की किसी विशिष्ट भावनात्मक घटना के बारे में सोचें। दो, समझ। लिख लें कि इस घटना ने आपके वर्तमान वित्तीय जीवन को किस तरह प्रभावित किया। तीन, अलगाव। क्या आप देख सकते हैं कि यह चीज़ आपने सिर्फ सीखी है और यह आपके मूलभूत स्वरूप में शामिल नहीं है? क्या आप कह सकते हैं कि वर्तमान फल में आपके पास बदलने का विकल्प है? घोषणा। दिल पर हाथ रखकर कहें, मैं अतीत के अपने धन संबंधी नकारात्मक अनुभवों को छोड़ता हूँ और एक नया व समृद्ध भविष्य बनाना चाहता हूँ। अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास मिलेनियर मस्तिष्क है। तो आपका धन का ब्लूप्रिंट कहाँ निर्धारित है? अब मिलेनियर डॉलर वाले सवाल का जवाब देने का समय है। धन और सफलता का आपका वर्तमान ब्लूप्रिंट कैसा है और वह अवचेतन रूप से आपको किन परिणामों की ओर ले जा रहा है? सफलता द्वयमता या वित्तीय असफलता। ब्लूप्रिंट इन तीनों में कहाँ निर्धारित है? आपकी प्रोग्रामिंग आर्थिक संघर्ष के लिए हुई है या आर्थिक संपन्नता के लिए? आप अपने धन के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं या फिर आराम से काम कर रहे हैं? आपकी कंडीशनिंग नियमित स्थायी आमदनी के लिए हुई है या फिर अनियमित अस्थायी आमदनी के लिए? आप उतार चढ़ाव का सिलसिला जानते हैं। पहले तो पैसा आपके पास होता है, फिर नहीं होता है, फिर होता है, फिर नहीं होता है। ऐसा लगता है जैसे ये उतार चढ़ाव बाहरी संसार के परिणाम है। मिसाल के तौर पर मुझे अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी मिल गई, लेकिन फिर कंपनी दिवालिया हो गई। फिर मैंने अपना खुद का बिजनेस शुरू किया और स्थिति बहुत अच्छी दिख रही थी, लेकिन बाजार ठंडा पड़ गया। मेरा अगला बिजनेस बेहतरीन चल रहा था, लेकिन तभी मेरा पार्टनर छोड़कर चला गया आदि। मूर्ख ना बने, यह आपके ब्लूप्रिंट का किया धरा है। आपकी प्रोग्रामिंग कितनी आमदनी की है? ऊंची आमदनी, मध्यम आमदनी या कम आमदनी? क्या आप जानते हैं कि हम में से कई लोगों की प्रोग्रामिंग असली डॉलर की धनराशि में हुई है? क्या आपकी प्रोग्रामिंग हर साल बीस हजार से तीस हजार डॉलर कमाने के लिए हुई है? चालीस हजार से साठ हजार, पिचहत्तर हजार से एक लाख डॉलर, एक लाख पचास हजार डॉलर से दो लाख डॉलर तक, हर साल दो लाख पचास हजार या उससे ज़्यादा। कुछ साल पहले हमारे दो घंटे के एक सांध्यकालीन सेमिनार में एक बेहतरीन पोशाक वाला व्यक्ति बैठा था। सेमिनार पूरा होने के बाद उसने मुझसे पूछा कि क्या तीन दिन में मिलियनेयर माइंड कोर्स से उसे कोई मदद मिल सकती है, क्योंकि वह तो पहले से ही हर साल पाँच लाख डॉलर कमा रहा है। मैंने उससे पूछा कि वह पाँच लाख डॉलर कब से कमा रहा है। उसने जवाब दिया, लगातार सात साल से। मैं यही सुनना चाहता था। मैंने उससे कहा कि वो हर साल बीस लाख डॉलर क्यों नहीं कमा रहा है। मैंने उसे यह भी बताया कि वह यह कोर्स उन लोगों के लिए है जो अपनी पूर्ण वित्तीय संभावना तक नहीं पहुंच चाहते हैं। फिर मैंने उससे इस बारे में सोचने को कहा कि वह आधे मिलियन डॉलर की धनराशि पर ही क्यों अटका हुआ है। उसने कोर्स में आने का फैसला कर लिया। एक साल बाद मुझे उसका ईमेल मिला जिसमें लिखा था, कोर्स अविश्वसनीय रूप से फायदेमंद था, लेकिन मुझसे एक गलती हो गई। अपने धन के ब्लूप्रिंट को दोबारा निर्धारित करते समय मैंने 20 लाख डॉलर सालाना आमदनी का लक्ष्य रखा, जो हमने पहले सोचा था। मैं इस साल उतनी कमाई कर चुका हूँ, इसलिए अब मैं कोर्स में दोबारा आ रहा हूँ ताकि ब्लूप्रिंट की प्रोग्रामिंग एक करोड़ डॉलर के सालाना लक्ष्य पर कर लूँ।
मैं यहाँ सिर्फ यह कहना चाहता हूँ कि वास्तविक धनराशि महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण तो यह है कि क्या आप अपनी पूरी वित्तीय स्वतंत्र संभावना तक पहुँच रहे हैं। मैं जानता हूँ कि आप में से कई लोग यह पूछ सकते हैं, दुनिया में किसी को इतनी दौलत की क्या जरूरत है? पहली बात तो यह है कि यह सवाल आपकी दौलत के लिए कुछ सकारात्मक नहीं है और इससे साफ पता चलता है कि आपको धन का अपना ब्लूप्रिंट बदल लेना चाहिए। दूसरी बात, वह व्यक्ति इतनी बड़ी धनराशि इसलिए भी कमाना चाहता है क्योंकि वह अफ्रीका में एड्स पीड़ितों की मदद करने वाली एक संस्था को बहुत बड़ा दान देना चाहता है। तो यह गलत धारणा छोड़ दें कि अमीर लोग लालची होते हैं। आइए आगे चलते हैं। आपकी प्रोग्रामिंग पैसे बचाने के लिए हुई है या पैसे खर्च करने के लिए? आपकी प्रोग्रामिंग अपने धन के अच्छे प्रबंध के लिए हुई है या इसके बुरे प्रबंध के लिए? आपकी प्रोग्रामिंग लाभकारी निवेश खोजने के लिए हुई है या हानिकारक निवेश खोजने के लिए? आप सोच सकते हैं, शेयर बाजार या रियल एस्टेट में मेरे फायदे नुकसान का मेरे ब्लूप्रिंट से क्या लेना देना? जरा सोचें, शेयर या जमीन जायदाद कौन चुनता है? आप चुनते हैं। इसे खरीदने का फैसला कौन करता है? आप करते हैं। इसे बेचने का फैसला कौन करता है? आप करते हैं। मुझे लगता है कि इस पूरे मामले में आपका लेना देना तो है। मेरा सैन डिएगो में लेरी नामक एक परिचित है। पैसे बनाने के मामले में लेरी चुंबक है। उसका ब्लूप्रिंट यकीनन ऊंची आमदनी का है, लेकिन उस पैसे के निवेश के मामले में उसके पास मौत का चुंबन है। वह जिस भी चीज में निवेश करता है वह चट्टान की तरह पहाड़ से लुढ़कने लगती है। क्या आप यकीन करेंगे कि उसके डैडी के साथ भी बिल्कुल यही समस्या थी? ओह, मैं निवेश संबंधी सलाह लेने के लिए लेरी के करीबी संपर्क में रहता हूँ। उसकी सलाह हमेशा आदर्श होती है, आदर्श रूप से गलत। लेरी जो भी सलाह देता है, मैं उसका उल्टा काम करता हूँ। मैं लेरी से प्यार करता हूँ। दूसरी तरफ कई लोग पारस पत्थर की तरह होते हैं। वो जिस चीज को छू लेते हैं वो सोने में बदल जाती है। पारस पत्थर का स्पर्श और मौत का चुंबन दोनों ही सिंड्रोम धन के ब्लूप्रिंट के प्रकटीकरण भर हैं। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं है। मैं एक बार फिर कहता हूँ, आपके धन का ब्लूप्रिंट आपके वित्तीय जीवन और यहाँ तक कि आपके निजी जीवन को भी प्रभावित करेगा। अगर आप महिला हैं जिसका धन का ब्लूप्रिंट निचले स्तर पर तय है तो इस बात की संभावना है कि आप ऐसे पुरुष को आकर्षित करेंगी जिसका ब्लूप्रिंट भी नीचे तय होगा, ताकि आप आर्थिक दृष्टि से अपने आरामदेह दायरे में रह सकें और अपने ब्लूप्रिंट को सही साबित कर सकें। अगर आप पुरुष हैं जिसका ब्लूप्रिंट निचले स्तर का तय है तो इस बात की संभावना है कि आप ऐसी महिला को आकर्षित करेंगे जो खर्चीली होगी और आपको अपने सारे पैसे से मुक्ति दिला देगी, ताकि आप अपने वित्तीय आरामदेह दायरे में रह सकें और अपने ब्लूप्रिंट को सही साबित कर सकें। ज़्यादातर लोग मानते हैं कि उनके बिज़नेस की सफलता मूलतः उनकी बिज़नेस योग्यताएँ और ज्ञान या फिर कम से कम बाज़ार में उनकी टाइमिंग पर निर्भर है। मुझे आपको यह बताते हुए अफसोस हो रहा है कि यह धारणा कोरी बकवास है। बकवास के सिवा और कुछ नहीं। आपका बिज़नेस जितनी अच्छी तरह चलता है, यह आपके धन के ब्लूप्रिंट का परिणाम है। आपका ब्लूप्रिंट हमेशा सही साबित होगा। अगर आपका ब्लूप्रिंट एक डॉलर की सालाना आमदनी पर तय है तो आपका बिज़नेस उतना ही अच्छा चलेगा ताकि आपको हर साल एक लाख डॉलर की आमदनी हो जाए। मान लीजिए आप सेल्समैन हैं और आपका ब्लूप्रिंट पचास हज़ार डॉलर सालाना आमदनी के लिए तय है। अगर किसी तरह आप कोई बड़ी बिक्री कर लेते हैं जिससे आपको उस साल नब्बे हज़ार डॉलर मिल जाते हैं तो या तो वह बिक्री रद्द हो जाएगी या फिर आपका अगला साल दुर्भाग्यशाली साबित होगा और आपको अपने वित्तीय ब्लूप्रिंट के स्तर पर ले आएगा। दूसरी तरफ़ अगर आपका ब्लूप्रिंट पचास हज़ार डॉलर आमदनी तय पर है और दो साल में आप मंदी से चल रहे हैं तो चिंता ना करें, आपको यह सब वापस मिल जाएगा। ऐसा होना ही है। यह तो मस्तिष्क और धन का अवचेतन नियम है। इस स्थिति में कोई शायद सड़क के पार पैदल जाते समय बस से टकरा जाएगा और उसे बीमे में पूरे पचास हज़ार डॉलर मिल जाएँगे। यह आसान है। अगर आपका ब्लूप्रिंट पचास हज़ार डॉलर पर तय है तो किसी ना किसी तरह अंततः आपको यही मिलेगा। तो एक बार फिर आप यह बात कैसे बता सकते हैं कि आपके धन का ब्लूप्रिंट कहाँ पर, पर तय है? इसका एक स्पष्ट तरीका यह है कि आप अपने परिणाम देख लें, अपना बैंक खाता देखें, अपनी आमदनी देखें, अपनी नेटवर्थ देखें, निवेश में अपनी सफलता देखें, बिज़नेस में अपनी सफलता देखें, देखें कि आप फिजूल खर्च में क्या कर रहे हैं या आप मितव्ययी हैं। देखें कि आप अपने धन का कितना अच्छा प्रबंध करते हैं। देखें कि आपकी आदतें नियमित है या अनियमित। देखें कि आप पैसे के लिए कितनी बड़ी मेहनत करते हैं और कितनी कड़ी मेहनत करते हैं। अपने उन संबंधों को देखें जिनमें धन शामिल है। धन मुश्किल से आता है या आसानी से। आप बिज़नेस करते हैं या नौकरी। आप एक बिज़नेस या नौकरी के लंबे समय तक चिपके रहते हैं या फिर काफ़ी उछलते रहते हैं। आपका ब्लूप्रिंट थर्मोस्टेट की तरह होता है। अगर कमरे का तापमान बहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट है तो इस बात की अच्छी संभावना है कि थर्मोस्टेट बहत्तर डिग्री पर निर्धारित होगा। यहाँ मामला दिलचस्प हो जाता है। क्या यह संभव है कि खिड़की खुली होने और बाहर ठंड होने के कारण कमरे का तापमान घटकर पैंसठ डिग्री हो जाए? ज़ाहिर है संभव है, लेकिन अंततः क्या होगा? थर्मोस्टेट जीत जाएगा और तापमान को फिर से बहत्तर डिग्री पर ले आएगा। इसके अलावा क्या यह भी संभव है कि खिड़की खुली होने और बाहर गर्मी होने के कारण कमरे का तापमान सतहत्तर डिग्री तक पहुँच जाए? निश्चित रूप से यह भी संभव है, लेकिन अंततः क्या होगा? थर्मोस्टेट जीत जाएगा और तापमान को फिर से बहत्तर डिग्री पर ले आएगा। कमरे के तापमान को स्थायी रूप से बदलने का इकलौता तरीका थर्मोस्टेट को दोबारा निर्धारित करना होता है। इसी तरह अपनी वित्तीय सफलता के स्तर को स्थायी रूप से बदलने का एकमात्र तरीका अपने वित्तीय थर्मोस्टेट यानी अपने धन के ब्लूप्रिंट को दोबारा निर्धारित करना होता है। आप इसके अलावा जो चाहें आजमा कर देख लें। आप चाहे तो बिजनेस मार्केटिंग, सेल्स, सौदेबाजी और प्रबंधन का ज्ञान बढ़ा लें। आप चाहें तो रियल स्टेट या शेयर बाजार के विशेषज्ञ बन जाएं। यह सभी जबरदस्त औजार है, लेकिन अगर अंदरूनी टूल बॉक्स बड़ी धनराशि उत्पन्न करने और कायम रखने लायक बड़ा और शक्तिशाली नहीं है तो दुनिया के सारे औजार आपके लिए बेकार साबित होंगे। एक बार फिर यह साधारण सा गणित है। आपकी आमदनी सिर्फ उसी हद तक बढ़ सकती है जिस हद तक आप बढ़ते हैं। सौभाग्य कहें या दुर्भाग्य कहें, धन और सफलता का आपका व्यक्तिगत ब्लूप्रिंट आपके साथ जिंदगी भर रहेगा जब तक कि आप इसे पहचान और बदल ना लें। हम इस पुस्तक के खंड दो में यही काम करेंगे और मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में तो इससे भी आगे तक जाएंगे। याद रखें, हर परिवर्तन का पहला तत्व जागरूकता है। खुद पर नजर रखें, सचेत बनें, अपने विचारों, डरों, विश्वासों, आदतों, कार्यों और यहाँ तक कि अपनी निष्क्रियताओं पर भी ध्यान दें। खुद को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर देखें, अपने बारे में पूरा अध्ययन करें। हम में से ज़्यादातर लोग ये मानते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी चुनाव के आधार पर जीते हैं। आमतौर पर ऐसा नहीं होता है। भले ही हम सचमुच ज्ञानी हो, लेकिन हम हर दिन सिर्फ कुछ ही चुनाव करते हैं, यानी तब हम वर्तमान पल के प्रति जागरूक होते हैं। ज़्यादातर मामलों में तो हम रोबोट की तरह होते हैं, ऑटोमेटिक होते हैं और अपने अतीत के कंडीशनिंग तथा पुरानी आदतों के हिसाब से जीते हैं। यहीं पर चेतना काम करती है। चेतना आपके विचारों और कार्यों का निरीक्षण करती रहती है ताकि आप अतीत की प्रोग्रामिंग के बजाय वर्तमान पल में सही चुनाव करके जिएं। सचेत रहकर हम अतीत के बजाय वर्तमान के आधार पर जीवन जी सकते हैं। इस तरीके से हम स्थिति पर उचित प्रतिक्रिया करेंगे और अपनी कुशलताओं व गुणों का पूरी क्षमता से दोहन करेंगे। तब हम घटनाओं पर अनुचित प्रतिक्रिया नहीं करेंगे और अतीत के डरों तथा असुरक्षाओं से संचलित नहीं होंगे। जब आप चेतन हो जाते हैं तो आप अपनी प्रोग्रामिंग को देखकर उसका विश्लेषण कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यह सिर्फ अतीत में मिली जानकारी है जिस पर आपने उस वक्त यकीन कर लिया था जब आप इतने छोटे थे कि उसका कोई मतलब भी नहीं जानते थे। आप देख सकते हैं कि यह कंडीशनिंग आपका वर्तमान स्वरूप है।
बल्कि आपकी पुरानी सीख है। आप देख सकते हैं कि आप रिकॉर्डिंग नहीं, बल्कि रिकॉर्डर हैं। आप गिलास की सामग्री नहीं, बल्कि गिलास हैं। आप सॉफ्टवेयर नहीं, बल्कि हार्डवेयर हैं। हाँ, आनुवंशिकता अपनी भूमिका निभा रही है और हाँ, आध्यात्मिक पहलू भी काम कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर मामलों में दूसरे लोगों की धारणाएँ और उनसे मिली जानकारी आपको आकार देती है। जैसा मैंने पहले सुझाव दिया है, ज़रूरी नहीं कि ये धारणाएँ सच हैं या झूठ, सही हैं या गलत, इनकी प्रामाणिकता चाहे जो भी हो, मूल रूप से वो ऐसे विचार हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी आप तक पहुंचाए गए हैं। यह जानने के बाद आप चेतन रूप से हर ऐसी धारणा को त्यागने का चुनाव कर सकते हैं जो आपकी दौलत के प्रति सकारात्मक ना हो। उसकी जगह पर आप कोई सकारात्मक धारणा अपना सकते हैं। अपने कोर्स में हम सिखाते हैं कि कोई विचार आपके दिमाग में बिना किराए के नहीं रहता है। आपके मन में आने वाला हर विचार या तो निवेश होगा या खर्च। यह या तो आपको खुशी और सफलता की ओर ले जाएगा या फिर इनसे दूर ले जाएगा। यह आपको या तो सशक्त बनाएगा या फिर असशक्त बनाएगा। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि आप अपने विचार और धारणाएँ समझदारी से चुनें। यह अच्छी तरह समझ लें कि आपके विचार और धारणाएँ आपकी वास्तविक पहचान नहीं है। यह भी ज़रूरी नहीं है कि वे आपका भला करते हैं। हालाँकि वो आपको कीमती लग सकते हैं, लेकिन उनका उससे ज़्यादा महत्व और अर्थ नहीं है जो आप उन्हें देते हैं। किसी चीज़ का कोई अर्थ नहीं है सिवाय उस अर्थ के जो आप उसे देते हैं। याद करें, इस पुस्तक के शुरू में मैंने आपको यह सुझाव दिया था कि आप मेरे कहे एक शब्द पर भी भरोसा ना करें। देखिए, अगर आप सचमुच अपने जीवन का आसमान में ले जाना चाहते हैं तो आप अपने खुद के एक शब्द पर भी भरोसा ना करें, और अगर आप तत्काल ज्ञान चाहते हैं तो अपने सोचे एक भी विचार पर भरोसा ना करें। बहरहाल, अगर आप ज़्यादातर लोगों की तरह हैं तो निश्चित रूप से आपकी कुछ धारणाएँ होंगी। इनमें से ऐसी धारणाएँ को अपनाएँ जो आपको फ़ायदा पहुंचाएँ, यानी अमीर धारणाएँ। याद रखें, विचार भावनाओं की ओर ले जाते हैं जो कार्यों की ओर ले जाती हैं, और कार्य परिणामों की ओर ले जाते हैं। आप अमीर लोगों की तरह सोचने और काम करने का चुनाव कर सकते हैं और इस तरह अमीर लोगों जैसे ही परिणाम उत्पन्न कर सकते हैं। सवाल यह है, अमीर लोग किस तरह सोचते हैं और काम करते हैं। इस पुस्तक के खंड दो में हम आपको ठीक यही बताने वाले हैं। अगर आप अपने वित्तीय जीवन को हमेशा के लिए बदलना चाहते हैं तो आगे बढ़ते रहें। घोषणा करें, दिल पर हाथ रखकर कहें, मैं अपने विचारों की निगरानी करता हूँ और सिर्फ उन्हीं को जगह देता हूँ जिनसे मुझे शक्ति मिलती है। अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास मिलियनेयर मस्तिष्क है।
खंड दो, दौलत की फाइलें। सत्रह तरीके जिनसे अमीर लोग गरीब और मध्यवर्गीय लोगों से अलग तरह से सोचते और काम करते हैं। इस पुस्तक के खंड एक में हमने प्रकटीकरण की प्रक्रिया के बारे में चर्चा की है। याद है ना, विचार भावनाओं की ओर ले जाते हैं, भावनाएँ कार्यों की ओर ले जाती हैं और कार्य परिणामों की ओर ले जाते हैं। सब कुछ आपके विचारों से शुरू होता है जो आपके दिमाग में उत्पन्न होते हैं। क्या यह आश्चर्यजनक नहीं है कि हमारा मस्तिष्क एक तरह से हमारे जीवन का आधार है, लेकिन इसके बावजूद हम में से ज़्यादातर लोग को जरा भी अंदाज़ा नहीं है कि यह सशक्त उपकरण किस तरह काम करता है। तो आइए एक नज़र डालकर देख लें कि आपका मस्तिष्क कैसे काम करता है। आलंकारिक भाषा में कहें तो आपका मस्तिष्क एक बड़े फ़ाइल कैबिनेट से ज़्यादा कुछ नहीं है, वैसे ही अलमारी जो आपके ऑफिस या घर में होती है। यह अपने अंदर आने वाली सारी जानकारी पर लेबल लगाता है और उसकी फ़ाइल बनाकर फोल्डर में रख देता है ताकि आपके जीवन को सुरक्षित रखने के लिए उसे निकालने में आसानी हो। क्या आपने सुना? मैंने यही नहीं कहा कि आपके जीवन को संपन्न बनाने के लिए, मैंने कहा है आपके जीवन को सुरक्षित रखने के लिए। किसी भी स्थिति में क्या करना है यह तय करने के लिए आप अपने मस्तिष्क की फाइलों तक पहुँचते हैं। उदाहरण के लिए, आप किसी वित्तीय अवसर के बारे में विचार कर रहे हैं। आप खुद ब खुद धन के लेबल वाली फ़ाइल तक पहुँच जाते हैं और उसके हिसाब से फैसला करते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं। पैसे के बारे में आपके विचार वही हो सकते हैं जो आपके धन की फाइलों में पहले से रखे हुए हैं। आप सिर्फ़ उतना ही सोच सकते हैं क्योंकि आपके मस्तिष्क में इस विषय पर उतनी ही जानकारी मौजूद है। उस समय आप अपने लिए जिसे तार्किक, समझदारी भरा और उचित मानते हैं, उसी के आधार पर फैसला करते हैं। आप अपने हिसाब से सही चुनाव करते हैं। बहरहाल, समस्या यह है कि हो सकता है आपका सही चुनाव सफल चुनाव ना हो। सच तो यह है कि हो सकता है कि जिसमें आपको समझदारी लग रही हो, वह लगातार आपको बहुत खराब परिणाम दे। उदाहरण के लिए मान लें कि मेरी पत्नी शॉपिंग मॉल में है। मेरे लिए यह कल्पना करना मुश्किल नहीं है। वह एक हरा पर्स देखती है, यह सेल में मिल रहा है और इस पर 25% डिस्काउंट है। क्या मुझे यह पर्स खरीदना चाहिए? यह सवाल लेकर वह तत्काल अपने मस्तिष्क की फाइलों तक जाती है। एक पल के हजारवें हिस्से में उसके दिमाग में रखी फाइलें जवाब लेकर हाजिर हो जाती है। तुम पिछले हफ़्ते खरीदी हरी जूतियों की मैचिंग के लिए हरे पर्स की तलाश कर रही थी। इसके अलावा इसका आकार भी बिल्कुल सही है, इसे खरीद लो। जब वह तत्काल चेक आउट काउंटर की ओर बढ़ती है तो उसका मस्तिष्क न सिर्फ इस बात पर रोमांचित होता है कि उसके पास एक बहुत सुंदर पर्स होगा, बल्कि उसे गर्व भी होता है कि उसे इस पर 25 प्रतिशत डिस्काउंट भी मिल रहा है। उसके दिमाग के हिसाब से इस खरीदारी में बहुत समझदारी है। वह पर्स चाहती है, उसे यकीन है कि उसे इसकी ज़रूरत है और यह इतना अच्छा सौदा है। बहरहाल, किसी भी मोड़ पर उसके दिमाग में यह विचार नहीं आया, सच है यह पर्स सचमुच सुंदर है और माना कि यह अच्छा सौदा है, लेकिन इस समय मुझ पर तीन हज़ार डॉलर का कर्ज है, इसलिए संयम बनाना बेहतर होगा। उसके दिमाग में यह विचार इसलिए नहीं आया क्योंकि उसके दिमाग की किसी फाइल में यह बात दर्ज ही नहीं है। जब आप कर्ज में हो तो और खरीदारी ना करें कि फाइल उसके दिमाग के कंप्यूटर में कहीं इंस्टॉल ही नहीं की गई है और अस्तित्व में ही नहीं थी, जिसका मतलब यह है कि यह विकल्प दरअसल विकल्प था ही नहीं। क्या आप मेरे कहने का मतलब समझ गए? अगर आपके दिमाग में कैबिनेट में रखी फाइलें वित्तीय सफलता की समर्थक नहीं है तो आप ऐसे ही विकल्प चुनेंगे। वो स्वाभाविक, सहज होंगे और समझदारी भरे लगेंगे, लेकिन अंततः उनके वित्तीय असफलता या कम से कम द्वयमता उत्पन्न होगी। इसके विपरीत अगर आपके दिमाग की फाइलें वित्तीय सफलता की समर्थक हैं तो आप स्वाभाविक ढंग से और अपने आप ऐसे निर्णय लेते हैं जिनसे सफलता मिलती जाती है। आपको इसके बारे में सोचना भी नहीं पड़ेगा। सोचने का आपका स्वाभाविक तरीका सफल परिणाम होगा। डोनाल्ड ट्रंप की तरह उनके सोचने का सामान्य तरीका भी दौलत पैदा करता है। जब आप पैसे, जब बात पैसे की आती है तो क्या आप अच्छा नहीं होगा कि आप सहज रूप से अमीर लोगों की तरह सोचें? मुझे यकीन है कि आपके इसका जवाब बिल्कुल या इससे मिलता जुलता जवाब ही दिया होगा। देखिए, आप ऐसा कर सकते हैं। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, किसी भी परिवर्तन का पहला कदम जागरूकता है। इसका मतलब है कि अमीर लोगों के तरीकों से सोचने के लिए पहला कदम यह जानना है कि अमीर लोग किस तरह सोचते हैं। अमीर लोग गरीब और मध्यवर्गीय लोगों से बहुत अलग तरीके से सोचते हैं। वह धन, दौलत, स्वयं, अन्य लोगों और जीवन के लगभग हर पहलू के बारे में अलग तरीके से सोचते हैं। इस पुस्तक के खंड दो में हम इन्हीं भिन्नताओं पर बातचीत करेंगे और आपकी रिकंडीशनिंग के लिए आपके दिमाग में सत्रह वैकल्पिक दौलत की फाइलें इंस्टॉल करेंगे। नई फाइलों के साथ नए विकल्प जाएंगे। फिर अगर आप कभी गरीब और मध्यम वर्गियों की तरह सोचने लगे तो आप खुद को पकड़ सकते हैं और अपना ध्यान चेतन रूप से उस दिशा में मोड़ सकते हैं जिस तरह अमीर लोग सोचते हैं। याद रखें, बाधक तरीकों से सोचने के बजाय आप खुशी और सफलता बढ़ाने वाले तरीकों से सोचने का चुनाव कर सकते हैं। कुछ बातें मैं पहले ही साफ कर देना चाहता हूँ। पहली बात, किसी तरह से, किसी प्रकार से मेरा इरादा गरीब लोगों का अपमान करना या उन्हें नीचा दिखाना या उनकी परिस्थितियों के प्रति संवेदन होना नहीं है। मैं यह नहीं मानता कि अमीर लोग गरीबों से बेहतर होते हैं, वो बस ज़्यादा अमीर होते हैं। लेकिन साथ ही मैं यह भी सुनिश्चित करना चाहता हूँ कि आप तक मेरा संदेश पहुँच जाए, इसलिए मैं अमीरों और गरीबों के बीच के अंतर को अधिकतम रखना चाहता हूँ। दूसरी बात, जब मैं अमीर, गरीब और मध्यवर्गीय लोगों की बात करता हूँ तो मैं उनके पास मौजूद वास्तविक धनराशि या समाज के लिए उनके महत्व की बजाय उनकी मानसिकता का जिक्र कर रहा हूँ। ये लोग किसी तरह से अलग अलग सोचते और काम करते हैं। तीसरी बात, मैं सामान्यकरण करने जा रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि सभी अमीर लोग और सभी गरीब लोग वैसे नहीं होते हैं जैसा मैं वर्णन करूँगा। एक बार फिर, मेरा लक्ष्य यह सुनिश्चित करना है कि आप हर सिद्धांत के मर्म को समझें और इसका इस्तेमाल करें। चौथी बात, ज़्यादातर मामलों में मैं मध्यम वर्ग का जिक्र नहीं करूँगा क्योंकि आमतौर पर मध्यवर्गीय लोगों में अमीर और गरीब मानसिकताओं का मिश्रण होता है। एक बार फिर, मेरा लक्ष्य आपको जागरूक बनाना है कि आप कितनी ऊंचाई पर हैं। अगर आप ज़्यादा दौलत कमाना चाहते हैं तो मेरा लक्ष्य आपको अमीर लोगों की तरह सोचने के लिए जागरूक बनाता है। पांचवी बात, ऐसा लग सकता है कि इस खंड में कई सिद्धांत सोचने के तरीकों के बजाय आदतों और कार्यों से संबंधित हैं। याद रखें, हमारे कार्य हमारी भावनाओं से उत्पन्न होते हैं, जो हमारे विचारों से उत्पन्न होती हैं, यानी अमीर व्यक्तियों के हर कार्यों के पीछे अमीर विचार शैली होती है। अंत में मैं आपसे यह चाहता हूँ कि आप जिन्हें सही विकल्प मानते हैं उन्हें छोड़ने के इच्छुक रहें। इससे मेरा मतलब यह है कि आप अपने हिसाब से सही काम करना छोड़ दें। क्यों? क्योंकि आपका तथाकथित सही तरीका ही आपको वहां तक लाया है जहां आप इस वक्त हैं। अगर आप इसी हाल में रहना चाहते हैं तो अपने तरीके पर चलते रहें। बहरहाल, अगर आप इस वक्त अमीर नहीं हैं तो अलग तरीके पर विचार करना उचित होगा, खास तौर पर ऐसे तरीके जिसे सचमुच सचमुच अमीर व्यक्ति ने बनाया है और जिसने हजारों लोगों को दौलत की राह पर पहुंचाया है। अब आगे आपकी मर्जी। आप जो अवधारणाएं सीखने वाले हैं वो सरल लेकिन समझदारी भरी है। वो वास्तविक दुनिया में वास्तविक लोगों के जीवन में वास्तविक परिवर्तन कर देती है। मैं यह बात कैसे जानता हूँ? मेरी कंपनी पीक पोटेंशियल्स ट्रेनिंग में हमें हर साल हजारों चिट्ठियां और ईमेल मिलते हैं जिनमें लोग बताते हैं कि दौलत की हर फाइल ने किस तरह उनके जीवन का कायाकल्प कर दिया है। अगर आप उन्हें सीखते हैं और उन पर अमल करते हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि वो आपके जीवन का भी कायाकल्प कर देंगी। हर खंड के अंत में आपको एक घोषणा और शारीरिक गतिविधि मिलेगी जो उसे आपके शरीर पर लंगर बनाकर जोड़ देगी। आपको इस दौलत की फाइलों को आत्मसात करने के लिए कुछ कार्य भी करने होंगे जो हमने बताए हैं। यह अनिवार्य है कि आप हर फाइल को अपने जीवन में जितनी जल्दी संभव हो अमल में लाएं, ताकि ज्ञान शरीर और मन के हर हिस्से तक पहुंचकर स्थायी परिवर्तन उत्पन्न कर सकें। ज़्यादातर लोग समझते हैं कि हम आदतों के गुलाम होते हैं, लेकिन उन्हें यह एहसास नहीं होता है कि दरअसल दो तरह की आदतें होती है, करने वाली आदतें और ना करने वाली आदतें। आप इस वक्त जो काम नहीं कर रहे हैं, आप में उसे ना करने की आदत है। ना करने वाली आदतों को करने वाली आदतों में बदलने का इकलौता तरीका उन कामों को करना है। पढ़ने से आपको मदद मिलेगी, लेकिन जब आप पढ़ने के पढ़ने से करने तक पहुंचते हैं तो यह एक बिल्कुल ही अलग दुनिया होती है। अगर आप सफलता को लेकर सचमुच गंभीर हैं तो इसे साबित करें और जिन कामों को करने की सलाह दी गई है उन्हें करके दिखाएं। दौलत की फाइल एक। अमीर लोग मानते हैं मैं अपनी ज़िंदगी खुद बनाता हूँ। गरीब लोग मानते हैं ज़िंदगी में मेरे साथ घटनाएं होती है। अगर आप दौलत उत्पन्न करना चाहते हैं तो यह मानना अनिवार्य है कि आप अपने जीवन, खास तौर पर अपने वित्तीय जीवन के स्टीयरिंग व्हील पर बैठे हैं। अगर आप ऐसा नहीं मानते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपके जीवन पर आपका बहुत कम नियंत्रण है या नियंत्रण है ही नहीं, और इसीलिए आपकी वित्तीय सफलता पर भी आपका बहुत कम नियंत्रण है या नियंत्रण है ही नहीं। यह अमीरों का नजरिया नहीं है। क्या आपने कभी गौर किया है कि आमतौर पर गरीब लोग ही लॉटरी खेलने के लिए बहुत सा पैसा लगाते हैं? वो सचमुच मानते हैं कि उनके पास दौलत आने का तरीका यह है कि कोई बक्से में से उनके नाम की पर्ची उठा ले। वो शनिवार की रात को टीवी से चिपक के रहते हैं और लॉटरी का ड्रॉ देखते रहते हैं ताकि अगर इस सप्ताह दौलत पर दौलत उन पर मेहरबान हो तो उन्हें दिख जाए। निश्चित रूप से हर व्यक्ति लॉटरी जीतना चाहता है और अमीर लोग जो कभी कभार मजे के लिए लॉटरी खेल लेते हैं, लेकिन पहली बात, वह लॉटरी टिकटों पर अपनी आधा तनख्वाह खर्च नहीं करते और दूसरी बात, लॉटरी जीतना दौलत बनाने की उनकी मूल रणनीति नहीं होती है। आपको यह यकीन करना होगा कि धन और सफलता के मामले में आप ही अपनी सफलता का निर्माण करते हैं, आप ही अपनी द्वैमता का निर्माण करते हैं और आप ही अपने संघर्ष का निर्माण करते हैं। चेतन या अचेतन रूप से जिम्मेदार आप ही हैं। जीवन में होने वाली घटनाओं की जिम्मेदारी लेने के बजाय गरीब लोग पीड़ित या विक्टिम की भूमिका निभाने का चुनाव करते हैं। पीड़ित लोगों का प्रमुख विचार अक्सर बेचारा मैं होता है, इसलिए इरादे के नियम के कारण पीड़ित लोगों को यही मिलता है, वो बेचारे ही बने रहते हैं। ध्यान दें, मैंने कहा था पीड़ित की भूमिका निभाना, मैंने यह नहीं कहा था कि वह पीड़ित हैं। मैं नहीं मानता हूं कि कोई भी व्यक्ति पीड़ित है। मैं मानता हूं कि लोग पीड़ित की भूमिका इसलिए निभाते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि इससे उन्हें कुछ मिलता है। इस बारे में हम कुछ समय ज़्यादा विस्तार से बात करेंगे। आपको कैसे पता चल सकता है कि लोग पीड़ित की भूमिका अदा कर रहे हैं? इसके तीन स्पष्ट संकेत हैं। इन संकेतों के बारे में बात करने से पहले मैं आपको यह एहसास दिलाना चाहता हूँ कि मैं पूरी तरह समझता हूँ कि इस पुस्तक के किसी भी पाठक का इन संकेतों से कोई लेना देना नहीं होगा, लेकिन शायद, सिर्फ शायद, आप ऐसे किसी व्यक्ति को करीब से जानते हों, चाहे जो भी हो, मेरी सलाह है कि आप इस खंड को बहुत ध्यान से पढ़ें। पीड़ित का संकेत एक, दोष मढ़ना। वो अमीर क्यों नहीं होते, इस बात पर ज़्यादातर पीड़ित दोष मढ़ने के खेल में बहुत माहिर होते हैं। इस खेल का उद्देश्य यह है कि आप कितने सारे लोगों और परिस्थितियों को दोषी ठहरा सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि पीड़ित खुद की तरफ देखते तक नहीं, कम से कम उन्हें पीड़ितों को मजा आ जाता है। बहरहाल, यह दोषारोपण उन लोगों के लिए बहुत मज़ेदार नहीं होता है जो दुर्भाग्य से उनके आसपास रहते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि पीड़ितों के करीब रहने वाले लोग आसान निशाने बन जाते हैं। पीड़ित व्यक्ति अर्थव्यवस्था को दोष देते हैं, वो सरकार को दोष देते हैं, वो शेयर बाजार को दोष देते हैं, वो अपने ब्रोकर को दोष देते हैं, वो अपने बिजनेस के प्रकार को दोष देते हैं, वो अपनी कंपनी के मालिक को दोष देते हैं, वो अपने कर्मचारियों को दोष देते हैं, वो अपने मैनेजर को दोष देते हैं, वो हेड ऑफिस को दोष देते हैं, वो अपने अपलाइन या डाउनलाइन को दोष देते हैं, कस्टमर सर्विसेज को दोष देते हैं, शिपिंग डिपार्टमेंट को दोष देते हैं, पार्टनर को दोष देते हैं, अपने जीवन साथी को दोष देते हैं, वो ईश्वर को दोष देते हैं और जाहिर है वो हमेशा अपने माता पिता को दोष देते हैं। हमेशा कोई ना कोई दूसरा व्यक्ति या परिस्थिति होती है जिसे दोषी ठहराया जाता है। समस्या उनके अलावा किसी भी चीज या व्यक्ति में हो सकती है। पीड़ित का संकेत दो, खुद को सही ठहराना। अगर पीड़ित किसी दूसरे पर दोष नहीं मढ़ रहे हैं तो अक्सर आप पाएंगे कि वो अपनी स्थिति में खुद को सही ठहरा रहे हैं या तर्क दे रहे हैं और इस तरह की बात कर रहे हैं, पैसा सचमुच महत्वपूर्ण नहीं है। अब मैं आपसे यह सवाल पूछता हूं, अगर आप कहते हैं कि आपका पति या आपकी पत्नी, बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड, पार्टनर या दोस्त महत्वपूर्ण नहीं है, तो क्या उनमें से कोई आपके आसपास ज़्यादा समय तक रहेगा? मुझे ऐसा नहीं लगता, इसलिए पैसा भी आपके पास नहीं रहता है। मेरे सेमिनारों में कुछ प्रतिभागी हमेशा मुझसे कहते हैं, आप जानते हैं हार्व, पैसा सचमुच इतना महत्वपूर्ण नहीं है। मैं सीधी उनकी आंखों में देखकर कहता हूँ, आप कड़के हैं, ठीक है ना? वो आमतौर पर अपने पैरों की तरफ देखने लगते हैं और खीसे निपोर कर इस तरह का जवाब देते हैं, देखिए इस वक्त मेरे पास कुछ आर्थिक कठिनाई है, लेकिन।
मैं बीच में ही उनकी बात काट देता हूँ, नहीं, यह इस वक्त की बात नहीं है, यह हमेशा की बात है। आप हमेशा कड़के या इसके करीब रहे हैं, हाँ या नहीं? इस बिंदु पर वो आमतौर पर सहमति से सिर हिला देते हैं और वापस अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। अब वो सुनने और सीखने के लिए तैयार हैं, क्योंकि उन्हें आखिरकार यह एहसास हो गया है कि इस एक धारणा का विश्वास या उनके जीवन पर कितना विनाशक प्रभाव पड़ा है। जाहिर है वो कड़के हैं। अगर आप मोटरसाइकिल को महत्वपूर्ण नहीं मानते तो क्या आपके पास मोटरसाइकिल होगी? जाहिर है नहीं होगी। अगर आप पालतू तोते को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं तो क्या आपके पास पालतू तोता होगा? जाहिर है नहीं होगा। इसी तरह से अगर आप पैसे को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं तो आपके पास पैसा भी नहीं होगा। आप इस ज्ञान से अपने दोस्तों को हैरान कर सकते हैं। कल्पना कीजिए कि आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं और वो आपसे कहे, पैसा महत्वपूर्ण नहीं है। आप अपने माथे पर हाथ रखकर ऊपर देखते हैं जैसे आपको आसमान से संदेश मिल रहा हो। फिर आप कहते हैं, तुम कड़के हो। इस पर आपका दोस्त सदमे में बेशक पूछेगा, तुम्हें कैसे पता चला? फिर आप अपनी हथेली फैलाकर जवाब देते हैं, तुम और क्या जानना चाहते हो? परामर्श शुल्क पचास डॉलर है। मैं इसे साफ साफ अंदाज में बता रहा हूँ, जो भी कहता है कि पैसा महत्वपूर्ण नहीं है, उसके पास पैसा होता ही नहीं है। अमीर लोग पैसे के महत्व और समाज में उसके स्थान को अच्छी तरह समझते हैं। दूसरी तरफ गरीब लोग अपनी वित्तीय अकुशलता को तार्किक साबित करने के लिए तरह तरह की अतार्किक तुलना करते हैं। वो बहस करते हैं, देखिए पैसा प्रेम जितना महत्वपूर्ण नहीं है। अब यह तुलना मूर्खतापूर्ण है या नहीं? ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, आपका हाथ या पैर? शायद दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। सुनिए दोस्तों, पैसा उन क्षेत्रों में महत्वपूर्ण है जिनमें यह काम करता है और इन क्षेत्रों में बहुत महत्वहीन है जिनमें यह काम नहीं करता। और हालांकि हो सकता है प्रेम से दुनिया चलती हो, लेकिन निश्चित रूप से प्रेम किसी अस्पताल, चर्च या मकान की इमारत का भुगतान नहीं कर सकता है। यह किसी को भरपेट भोजन भी नहीं खिला सकता है। यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है कि पैसा उन क्षेत्रों में बेहद महत्वपूर्ण है जिनमें यह काम करता है और उन क्षेत्रों में बहुत ही महत्वहीन है जिनमें यह काम नहीं करता। अब भी यकीन नहीं है। प्रेम से अपने बिलों का भुगतान करने की कोशिश करके देखें। अब भी यकीन नहीं है तो बैंक जाकर कुछ प्रेम जमा करने की कोशिश करें और फिर देखें क्या होता है। मैं आपको इस मुसीबत से बचा लेता हूँ। टेलर आपकी ओर ऐसे देखेगी जैसे आप पागलखाने से भागकर आए हों और सिर्फ एक शब्द चिल्लाएगी, सिक्योरिटी।
कोई भी अमीर व्यक्ति यह नहीं मानता कि पैसा महत्वपूर्ण नहीं है, और अगर मैं आपको यकीन दिलाने में असफल रहा हूँ और आप अब भी यह मानते हैं कि पैसा महत्वपूर्ण नहीं है, तो मेरे पास आपके लिए तीन शब्द हैं। आप कड़के हैं और तब तक रहेंगे जब तक कि आप अपने वित्तीय ब्लूप्रिंट से इस नकारात्मक फ़ाइल को मिटा नहीं लेंगे। पीड़ित का संकेत तीन, शिकायत करना। शिकायत करना वो सबसे बुरी चीज़ है जो आप अपनी सेहत या दौलत के लिए कर सकते हैं। सबसे बुरी क्यों? मैं ब्रह्मांड की हर चीज़ पर लागू होने वाले उस नियम में विश्वास करता हूँ जो कहता है, आप जिस पर ध्यान केंद्रित करते हैं वो बढ़ता है। शिकायत करते समय आप किस चीज़ पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं? अपने जीवन की सही चीज़ों पर या अपने जीवन की गलत चीज़ों पर? ज़ाहिर है आप अपने जीवन की गलत चीज़ों पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं और क्योंकि आप जिस पर ध्यान केंद्रित करते हैं वो बढ़ता है, इसलिए आपको जीवन में गलत चीज़ें और ज़्यादा मिलती रहेंगी। व्यक्तिगत विकास के क्षेत्र में कई शिक्षक आकर्षण के नियम की बात करते हैं। इसके अनुसार चीज़ें अपने समान चीज़ों को आकर्षित करती हैं। इसका मतलब यह है कि शिकायत करके आप दरअसल अपने जीवन में गलत चीज़ों को आकर्षित कर रहे हैं। यहाँ पर दौलत का सिद्धांत है कि जब आप आदतन शिकायत करते रहते हैं तो आप जीते जागते कष्ट आकर्षित करने वाले चुंबक बन जाते हैं। क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि शिकायत करने वालों की ज़िंदगी आमतौर पर बहुत मुश्किल होती है? ऐसा लगता है कि जो भी चीज़ गलत हो सकती है वह उन्हीं के साथ होती है। वो कहते हैं, ज़ाहिर है मैं शिकायत करता हूँ, देखिए तो सही मेरी ज़िंदगी कितनी गड़बड़ है। अब जब आप बेहतर जान गए हैं तो उनसे कह सकते हैं, नहीं, तुम शिकायत करते हो इसलिए तुम्हारी ज़िंदगी इतनी गड़बड़ है। अपना मुँह बंद रखो और यहाँ से दफ़ा हो जाओ। यहाँ हम एक और काम की बात करते हैं। आपको यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि आप शिकायत करने वालों के आसपास ना रहें। अगर आपको उनके आसपास रहना ही पड़े तो यह सुनिश्चित कर लें कि आपके पास फौलाद का छाता हो, वरना गड़बड़ चीज़ें उनके बजाय आपके पास आ जाएँगी। जहाँ तक संभव होता है मैं शिकायत करने वालों से बहुत दूर रहता हूँ, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा सकारात्मक होती है। बहरहाल, बहुत से लोग शिकायत करने वालों के पास खड़े होकर चाव से उनकी बातें सुनते हैं। क्यों? कारण साफ़ है, वो किस्सा सुनाने की अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। आपको लगता है कि यह बुरा है। ठहरिए तो सही, जरा सुनिए तो सही मेरे साथ क्या हुआ। यहाँ मैं आपको थोड़ा होमवर्क दे रहा हूँ और मेरा वादा है कि यह आपकी ज़िंदगी बदल देगा। मैं आपको चुनौती देता हूँ कि अगले सात दिनों तक आप किसी बारे में शिकायत ना करें, मुँह के शब्दों से ही नहीं बल्कि दिमाग के विचारों में भी। लेकिन आपको यह काम पूरे सात दिन तक करना होगा। क्यों?
क्योंकि हो सकता है शुरुआत में पहले ही कुछ शिकायतें आपके दिमाग में आने लगे। दुर्भाग्य से शिकायतें आमतौर पर प्रकाश की गति से नहीं चलती, वो शिकायतों की गति से चलती है, इसलिए उन्हें साफ करने में थोड़ा वक्त लगता है। मैंने हजारों लोगों को यह चुनौती दी है और उनके परिणामों से मैं स्वयं हैरान हूँ। उनमें से बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया कि इस छोटे से अभ्यास ने उनकी जिंदगी पूरी तरह बदल दी। जब आप अपने जीवन में गड़बड़ चीज़ों की शिकायत करना छोड़ देते हैं और इस तरह उन्हें अपनी ओर आकर्षित करना छोड़ देते हैं, तो मैं गारंटी देता हूं कि आप खुद यह देखकर हैरान रह जाएंगे कि आपका जीवन कितना अद्भुत बन गया है। अगर आप शिकायत करने के आदी हैं तो इस वक्त सफलता और आकर्षित करने के बारे में भूल जाए। ज़्यादातर लोगों के मामले में तो सिर्फ न्यूट्रल तक पहुंचना ही अच्छी शुरुआत होती है। दोष देना, खुद को सही ठहराना और शिकायत करना दवा की गोलियों की तरह है। वह तनाव कम करने वाली गोलियों से ज़्यादा कुछ नहीं। यह असफलता के तनाव को कम करती है। जरा इस बात में सोचें, अगर कोई व्यक्ति किसी तरह से असफल नहीं हो रहा है तो क्या उसे दूसरों पर दोष मढ़ने, खुद को सही ठहराने या शिकायत करने की जरूरत है? जवाब स्पष्ट है, जरूरत ही नहीं। आगे से जब आप खुद को दोष मढ़ते हैं, सही ठहराते हैं, शिकायत करते हैं, सुने तो तत्काल रुक जाएं। खुद को याद दिलाएं कि आप अपने जीवन का निर्माण कर रहे हैं और हर पल सफलता या असफलता को आकर्षित कर रहे हैं। यह बेहद जरूरी है कि आप अपने विचारों और शब्दों का चयन सावधानी से करें। अब आप दुनिया के महानतम रहस्यों में से एक को जानने जा रहे हैं। क्या आप तैयार हैं? इसे सावधानी से पढ़ें। सच तो यह है कि अमीर पीड़ित जैसी कोई चीज नहीं होती है। क्या आप इसका मतलब समझ गए? मैं इसे दोबारा कहता हूँ। सच तो यह है कि अमीर पीड़ित, विक्टिम, अमीर पीड़ित जैसी कोई चीज नहीं होती है। इसके अलावा सुनेगा कौन? अरे मेरी याट में एक खरोंच आ गई है। इस पर लगभग हर व्यक्ति कहता है, किसे परवाह है। दौलत का सिद्धांत। सच तो यह है कि अमीर पीड़ित जैसी कोई चीज नहीं होती है। बहरहाल, पीड़ित होने के निश्चित रूप से अपने लाभ होते हैं। बेचारा बनने से लोगों को क्या मिलता है? जवाब है दूसरों का ध्यान। क्या ध्यान इतना महत्वपूर्ण है? शर्त लगा लें, है। किसी न किसी तरह से लगभग हर व्यक्ति इसी के लिए जीता है और जिस कारण लोग ध्यान के लिए जीते हैं वह यह है कि उन्होंने एक गंभीर गलती कर दी है। यह वो गलती है जो हम में से लगभग सभी ने की है। हमने ध्यान और प्रेम को गलती से एक समझ लिया है। मेरा यकीन करें, सचमुच खुश और सफल बनना लगभग असंभव है अगर आप लगातार दूसरों का ध्यान पाने की इच्छा रखते हैं, क्योंकि अगर आप ध्यान चाहते हैं तो आप दूसरों की दया पर हैं। आमतौर पर अंत में आप लोगों को खुश करने वाले बन जाते हैं और उनके प्रशंसा की भीख मांगते हैं। ध्यान चाहना एक समस्या भी है, क्योंकि इसे पाने के लिए लोगों में मूर्खतापूर्ण हरकतें करने की प्रवृत्ति होती है। कई कारणों से ध्यान और प्रेम को अलग अलग करना बहुत जरूरी है। पहली बात, आप ज़्यादा सफल बन जाएंगे। दूसरी बात, आप ज़्यादा सुखी हो जाएंगे। और तीसरी बात, आप अपने जीवन में सच्चा प्रेम पा सकते हैं। अधिकांश मामलों में जब लोग प्रेम और ध्यान को एक मान लेते हैं तो वो सच्चे आध्यात्मिक अर्थ में एक दूसरे से प्रेम नहीं करते हैं। वो अपने अहं की रोशनी में एक दूसरे से प्रेम करते हैं, जैसे तुम मेरे लिए जो करती हो उसके लिए मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। इसलिए संबंध दरअसल सामने वाले या दोनों के बारे में नहीं है, बल्कि व्यक्ति के बारे में होता है। प्रेम और ध्यान को अलग अलग करने पर आप सामने वाले व्यक्ति से बिना शर्त का प्रेम कर सकते हैं, जब आपका पैमाना यह नहीं होगा कि वो आपके लिए क्या करता है। जैसा मैंने कहा है, अमीर पीड़ित जैसी कोई चीज नहीं होती है। इसलिए पीड़ित बने रहने के लिए ध्यान चाहने वालों को यह सुनिश्चित करना होता है कि वह कभी अमीर ना बन जाएं। यह फैसला करने का समय है। आप पीड़ित बन सकते हैं या आप अमीर बन सकते हैं, लेकिन आप एक साथ दोनों नहीं बन सकते। कान खोलकर सुन लीजिए, हर बार, और मेरा मतलब है हर बार, जब आप दोष देते हैं, खुद को सही ठहराते हैं या शिकायत करते हैं, तो आप अपना वित्तीय गला काट रहे होते हैं। निश्चित रूप से यहाँ पर ज़्यादा दयालु और नम्र शब्दों का प्रयोग करना अच्छा होता, लेकिन उसे छोड़िए। फिलहाल मेरी दिलचस्पी दयालु या नम्र नम्र होने की नहीं है। मेरी दिलचस्पी तो आपको यह दिखाने में है कि आप अपने साथ क्या कर रहे हैं। बाद में जब आप अमीर बन जाएंगे तब हम ज़्यादा दयालु और नम्र की बातें करेंगे, ठीक है ना? जब आप अपनी शक्ति पहचानने का समय आ गया है और यह स्वीकार करने का कि आप अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा मौजूद में हर चीज़ का निर्माण करते हैं और उसका भी जो आपके जीवन में नहीं है। यह जान लें कि आप अपनी दौलत, अपनी कंगाली और इन दोनों के बीच के हर स्तर का निर्माण करते हैं। घोषणा, दिल पर हाथ रख कर कहें, अपनी वित्तीय सफलता के स्तर का निर्माण मैं खुद करता हूँ। अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास मिलियनेयर मस्तिष्क है।
Millionaire मस्तिष्क की गतिविधियाँ। एक, जब भी आप देखें कि आप दोष मढ़ रहे हैं, खुद को सही ठहरा रहे हैं या शिकायत कर रहे हैं, तो हर बार अपनी तर्जनी उंगली अपने गले तक फेरें ताकि आपको तत्काल याद आ जाए कि आप अपना वित्तीय गला घोंट रहे हैं। एक बार फिर, हालाँकि खुद के गले पर उंगली फेरना थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन यह दोष देकर खुद को सही ठहराने या शिकायत करके अपना बुरा करने के ज़्यादा अजीब नहीं है और अंततः यह क्रिया इस विनाशकारी आदत को खत्म कर देती है। दो, एक डीब्रीफ करें। हर रात सोने से पहले एक ऐसी चीज़ लिख लें जो अच्छी तरह हुई और एक ऐसी चीज़ लिख लें जो अच्छी तरह से नहीं हुई। फिर नीचे दिए गए सवाल का जवाब लिख लें, मैंने किस तरह से इनमें से प्रत्येक परिस्थिति का निर्माण किया। अगर दूसरे लोग शामिल हों तो खुद से पूछें, इनमें से प्रत्येक स्थिति का निर्माण करने में मेरी भूमिका क्या थी। यह अभ्यास आपको जीवन के प्रति जवाबदेह बनाएगा और उन रणनीतियों के बारे में जागरूकता जागरूक भी बनाएगा जो आपके लिए काम कर रही हैं या नहीं कर रही है। दौलत की फाइल। दो, अमीर लोग पैसे का खेल जीतने के लिए खेलते हैं, गरीब लोग पैसे का खेल हार से बचने के लिए खेलते हैं। गरीब लोग पैसे का खेल आक्रामक नहीं, सुरक्षात्मक तरीके से खेलते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ, अगर आप किसी खेल को पूरी तरह सुरक्षात्मक खेलते हैं तो उस मैच में आपके जीतने की संभावना कितनी है? अधिकांश लोग सहमत होंगे, बहुत ही कम या बिल्कुल भी नहीं। बहरहाल, ज़्यादातर लोग पैसे का खेल इसी तरह से खेलते हैं। दौलत और प्रचुरता उत्पन्न करने के बजाय वो हमेशा बचे रहने और सुरक्षित रहने की ही चिंता करते रहते हैं। अब बताएँ, आपका लक्ष्य क्या है? आपका उद्देश्य क्या है? आपका सच्चा इरादा क्या है? सचमुच अमीर लोगों का लक्ष्य प्रचुर दौलत और समृद्धि होता है, सिर्फ थोड़ा पैसा नहीं बल्कि ढेर सारा पैसा। दूसरी तरफ गरीब लोगों का बड़ा लक्ष्य क्या होता है? बिल चुकाने लायक पैसे। अगर समय पर मिल जाएं तो चमत्कार होगा। एक बार फिर से मैं आपको इरादे की ताकत याद दिला दूं, अगर आपका इरादा बिल चुकाने लायक पैसा पाने का है तो आपको उतना ही मिलेगा, सिर्फ बिल चुकाने लायक। इससे एक पैसा भी ज़्यादा नहीं मिलेगा। मध्यम वर्गीय लोग एक कदम आगे जाते हैं। बड़ी बुरी बात यह है कि यह सिर्फ एक छोटा कदम है। जीवन में उनका बड़ा लक्ष्य दुनिया में उनका सबसे प्रिय शब्द है। वो बस आरामदेह अवस्था में रहना चाहते हैं। मुझे आपको ये खबर देते हुए अफसोस है, लेकिन आरामदेह होने और अमीर होने में भारी अंतर है। मुझे मानना होगा कि मैं यह बात हमेशा नहीं जानता था। मेरे ख्याल से मुझे ये पुस्तक लिखने का अधिकार इसलिए भी है क्योंकि मैं तीनों खेमे में रह चुका हूँ। मैं बिल्कुल कड़का रह चुका हूँ और मुझे अपनी कार में गैस भरवाने के लिए एक डॉलर उधार लेना पड़ता था। इसलिए मैं इस बारे में आगे भी कुछ बताना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि वह मेरी कार नहीं थी। दूसरी बात, वह डॉलर चार क्वार्टर्स यानी चार सिक्कों के रूप में आया था। क्या आप जानते हैं कि किसी वयस्क के लिए गैस डलवाने के बाद चार सिक्के देना कितना शर्मनाक होगा? पंप पर काम करने वाले लड़के ने मेरी तरफ़ ऐसे देखा जैसे मैं सिक्के डालने पर सामान देने वाली वेटिंग मशीन लेकर लूट कर आया हूँ और फिर अपना सिर हिलाकर हंसने लगा। मैं नहीं जानता कि आपको इस बात का एहसास है या नहीं, लेकिन यह निश्चित रूप से मेरे वित्तीय निचले स्तर में से एक था और दुर्भाग्य से ऐसे अन्य प्रसंग भी हुए थे। जब मैंने अपनी स्थिति सुधारी तो मैं आरामदेह होने के स्तर पर पहुँच गया। आर्थिक दृष्टि से आरामदेह रहना अच्छा होता है। कम से कम आप अच्छे रेस्टोरेंट में जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर मामलों में सिर्फ़ चिकन का ऑर्डर दे सकता था। लेकिन चिकन खाने में कोई गलत बात नहीं है, बशर्ते आप सचमुच चिकन ही खाना चाहते हो। लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है। दरअसल जो लोग वित्तीय दृष्टि से सिर्फ़ आरामदेह होते हैं, वो आमतौर पर खाने की चीज़ों का फैसला मेनू के दाएँ हिस्से की तरफ़ देखकर करते हैं, जहाँ कीमतें लिखी रहती है। तुम आज रात क्या खाओगी प्रिय? मैं यह सात पॉइंट पिचानवे डॉलर वाली डिश लूँगी। देखते हैं कि यह क्या है। हैरानी हैरानी, यह फिर से चिकन है, इस सप्ताह उन्नीसवीं बार। जब आप आरामदेह होते हैं तो आप मेनू में नीचे की ओर लिखी डिशेस पर निगाह डालने की हिम्मत भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर मध्यवर्गीय डिक्शनरी में सबसे प्रबंधित शब्द लिखे होते हैं बाज़ार भाव पर, और उत्सुकता जगाने पर भी आप उसका भाव कभी नहीं पूछते। पहली बात, क्योंकि आप जानते हैं कि वह भाव आपके बजट से बाहर होगा। दूसरी बात, यह बहुत शर्मनाक होता है जब वेटर आपको बताता है कि उस डिश की कीमत पचास डॉलर है, तो यह आपके हिसाब, आपके जवाब पर यकीन नहीं रहेगा जब यह सुनकर आप कहेंगे, देखो ना जाने क्यों आज रात तो मेरा मन चिकन खाने का है। मैं यह कहना चाहूँगा कि निजी तौर पर मेरे लिए अमीर बनने की बात में एक सबसे बड़ी बात यह है कि जब मुझे मेनू की कीमतें देखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, मैं वही खाता हूँ जो मैं खाना चाहता हूँ, चाहे कीमत जो भी हो। मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ कि जब मैं दिवालिया या आरामदेह था, तब मैं ऐसा नहीं करता था। मूल मुद्दा यह है, अगर आपका लक्ष्य आरामदेह बनना है तो इस बात की संभावना है कि आप कभी अमीर नहीं बन पाएँगे। लेकिन अगर आपका लक्ष्य अमीर बनना है तो इस बात की संभावना है कि आप बहुत आरामदेह तो बन ही जाएँगे। दौलत का सिद्धांत। अगर आपका लक्ष्य आरामदेह बनना है तो इस बात की संभावना है कि आप कभी अमीर नहीं बन पाएँगे। लेकिन अगर आपका लक्ष्य अमीर बनना है तो इस बात की संभावना है कि आप बहुत आरामदेह तो बन ही जाएंगे। हम अपने कोर्स में एक सिद्धांत सिखाते हैं, अगर आप सितारों पर निशाना साधते हैं तो आप कम से कम चांद पर निशाना लगा ही लेंगे। गरीब लोग अपने मकान की छत पर भी निशाना नहीं साध पाते और फिर इस बात पर हैरानी होती है कि वो सफल क्यों नहीं है। देखिए, उन्हें कभी अभी अभी कारण पता चल गया है। आप वही पाते हैं जिसे पाने का सच्चा इरादा आप रखते हैं। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपका लक्ष्य अमीरी होना चाहिए, बिल चुकाने लायक या आरामदेह होने लायक पैसे होना नहीं। अमीर मतलब अमीर। घोषणा, दिल पर हाथ रखकर कहें, मेरा लक्ष्य Millionaire और उससे भी ज्यादा बनना है। अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। Millionaire मस्तिष्क की गतिविधियां। एक, दो वित्तीय लक्ष्य लिख लें जो दोयमता या गरीबी के बजाय दौलत बनाने का इरादा दर्शाएं। जीतने के लिए खेलने के अपने दो लक्ष्य लिखें, वार्षिक आय और दो नेटवर्थ। इन लक्ष्यों को यथार्थवादी समय सीमा में हासिल होने योग्य बनाएं, लेकिन साथ ही यह भी याद रखें कि आपको सितारों पर निशाना साधना है। नंबर दो, किसी बेहतरीन रेस्टोरेंट में जाकर बाजार भाव पर डिश का ऑर्डर दें, बिना उसका भाव पूछे। अगर आर्थिक तंगी चल रही हो तो बिल आधा आधा बांटा जा सकता है, पुनश्च चिकन नहीं मिलेगा। दौलत की फाइल। तीन, अमीर लोग अमीर बनने के प्रति समर्पित होते हैं, गरीब लोग अमीर बनना चाहते हैं। अगर आप लोगों से यह पूछें कि क्या वो अमीर बनना चाहते हैं तो ज़्यादातर लोग आपकी ओर ऐसे देखेंगे जैसे आप पागल हो गए हैं। वो कहेंगे, जाहिर है मैं अमीर बनना चाहता हूँ। बहरहाल सच्चाई यह है कि ज़्यादातर लोग वास्तव में अमीर नहीं बनना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अवचेतन मन में दौलत की बहुत सारी नकारात्मक फाइलें रहती है जो उनसे कहती है कि अमीर बनने में कुछ गलत है। अपने मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में हम लोगों से एक सवाल पूछते हैं, अमीर बनने की कोशिश करने या अमीर बनने से जुड़ी कुछ संभावित नकारात्मक बातें क्या है? नीचे देखें कि इस बारे में कुछ लोग क्या कहते हैं। क्या आपको इनमें से किसी में अपने विचार दिख रहे हैं? अगर मैं दौलत कमाने के बाद उसे गंवा दूं तो क्या होगा? फिर मैं सचमुच असफल हो जाऊंगा। मुझे कभी पता ही नहीं चलेगा कि लोग मुझे पसंद करते हैं या मेरी दौलत को। मैं सबसे ऊंची टैक्स रेंज में पहुंच जाऊंगा और मुझे अपना आधा पैसा सरकार को देना पड़ेगा। इससे बहुत ज़्यादा मेहनत है। इस कोशिश में मैं अपनी सेहत गंवा सकता हूँ।
मेरे दोस्त और परिवार वाले कहेंगे, तुम्हें क्या लगता है, तुम कौन हो, और मेरी आलोचना करेंगे। हर व्यक्ति मुझसे मदद की उम्मीद करेगा। मुझे लूटा जा सकता है, मेरे बच्चों का अपहरण हो सकता है। यह बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। मुझे इतने सारे पैसे का प्रबंध करना होगा, मुझे सचमुच निवेशों को समझना होगा, मुझे टैक्स की रणनीतियों और पूंजी की सुरक्षा की चिंता करनी पड़ेगी और मुझे महँगे अकाउंटेंट्स और वकील की फीस देनी पड़ेगी। उफ, कितनी मुसीबत का काम है। और सूची इसी तरह आगे बढ़ती चली जाती है। जैसा मैंने पहले जिक्र किया है, हम में से हर एक के दिमाग नाम की अलमारी में दौलत की फाइलें हैं। इस फाइल में हमारे व्यक्तिगत विश्वास होते हैं जिनमें यह भी शामिल होता है कि अमीर बनना शानदार क्यों होगा। बहरहाल, कई लोगों की फाइलों में यह जानकारी भी होती है कि अमीर बनना इतना शानदार क्यों नहीं है। इसका मतलब है कि दौलत के बारे में उसके आंतरिक संदेश मिले जुले होते हैं। इसका एक हिस्सा खुशी से कहता है, ज़्यादा पैसे का मतलब है ज़िंदगी में ज़्यादा मज़ा। लेकिन दूसरा हिस्सा चीखता है, हाँ, लेकिन मुझे गधे की तरह काम करना पड़ेगा, इसमें क्या मज़ा है। एक हिस्सा कहता है, मैं दुनिया भर की सैर कर सकता हूँ, लेकिन तभी दूसरा हिस्सा कहता है, हाँ, और दुनिया का हर आदमी मेरे सामने मदद के लिए हाथ फैलाएगा। यह मिले जुले संदेश मालूम लग सकते हैं, लेकिन सच तो यह है कि यही वो प्रमुख कारण है जिनकी वजह से ज़्यादातर लोग कभी अमीर नहीं बन पाते। आप इसे इस तरह देख सकते हैं, ब्रह्मांड यानी उच्चतर शक्ति एक बड़े मेल ऑर्डर डिपार्टमेंट जैसा है। ब्रह्मांड लगातार आपकी ओर लोगों, घटनाओं और चीज़ों को भेज रहा है। आप अपने प्रबल विश्वासों के आधार पर ऊर्जा से संचरित संदेश ब्रह्मांड की ओर भेजकर ऑर्डर देते हैं। आकर्षण के नियम के आधार पर ब्रह्मांड आपके ऑर्डर को पूरा करने की सर्वश्रेष्ठ कोशिश करेगा, लेकिन अगर आपकी फाइल से मिले जुले संदेश है तो ब्रह्मांड यह समझ नहीं पाता है कि आप चाहते क्या हैं। एक मिनट ब्रह्मांड सुनता है कि आप अमीर बनना चाहते हैं, इसलिए यह आपकी ओर दौलत के अवसर भेजने लगता है। लेकिन फिर वो आपको कहते हुए सुनता है कि अमीर लोग लालची होते हैं, इसलिए ब्रह्मांड आपकी बात मानकर ऐसी व्यवस्था करने लगता है ताकि आपके पास ज़्यादा पैसा ना रहे। लेकिन फिर आप सोचते हैं ज़्यादा पैसा होने पर ज़िंदगी बहुत मज़ेदार बन जाएगी, तो बेचारा ब्रह्मांड दुविधा में दोबारा आपकी ओर ज़्यादा पैसे कमाने के अवसर भेजने लगता है। अगले दिन आप प्रेरणाहीन मूड में रहते हैं, लेकिन आप सोचते हैं पैसा इतना महत्वपूर्ण नहीं है। हैरान परेशान ब्रह्मांड आखिरकार चीख उठता है, पहले फैसला कर लो, तुम जो चाहते हो वह मैं तुम्हें दे दूंगा, बस मुझे इतना बता दो कि तुम चाहते क्या हो। ज़्यादातर लोगों को अपनी मनचाही चीज़ इस प्रमुख कारण से नहीं मिलती है क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो क्या चाहते हैं। अमीर लोग पूरी तरह स्पष्ट होते हैं कि वह दौलत चाहते हैं। उनकी इच्छा अटल होती है। वह दौलत कमाने के लिए पूरी तरह समर्पित होते हैं।
जब तक तरीका कानूनी, नैतिक और सही हो, वो दौलत कमाने के लिए हर काम करने के लिए तैयार रहते हैं। अमीर लोग ब्रह्मांड को मिले जुले संदेश नहीं भेजते, गरीब लोग भेजते हैं। वैसे पिछला पैराग्राफ पढ़ते समय अगर आपके दिमाग के भीतर की धीमी आवाज ने कहा हो, अमीर लोगों को इस बात की परवाह ही नहीं होती कि तरीका कानून, नैतिकता और सही हो, तो आप निश्चित रूप से यह पुस्तक पढ़कर सही काम कर रहे हो। आपको जल्दी ही पता चल जाएगा कि इस तरह सोचना कितना हानिकारक हो सकता है। दौलत का सिद्धांत। ज्यादातर लोगों को अपनी मनचाही चीज इस प्रमुख कारण से नहीं मिलती क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि वो क्या चाहते हैं। गरीब लोगों के पास बहुत से बहाने होते हैं कि सचमुच अमीर बनने में कितनी समस्याएं हो सकती है। परिणाम स्वरूप उन्हें शत प्रतिशत यकीन नहीं होता कि वो सचमुच अमीर बनना चाहते हैं। वो ब्रह्मांड को जो संदेश भेजते हैं वो दुविधापूर्ण होता है। दूसरों के प्रति उनका संदेश दुविधापूर्ण होता है। और यह सारी दुविधा क्यों होती है? क्योंकि खुद के प्रति उनका संदेश भी दुविधापूर्ण ही होता है। पहले हमने इरादे की शक्ति के बारे में बात की। मैं जानता हूं कि इस पर यकीन करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन आपको हमेशा वही मिलता है जो आप चाहते हैं। जो आप अवचेतन मन से चाहते हैं वो नहीं जो आप कहते हैं कि आपको चाहिए। हो सकता है कि आप जोर से इसका विरोध करते हैं, प्रतिक्रियाएं करें, यह पागलपन भरी बात है, मैं भला वित्तीय मुश्किलें क्यों चाहूंगा? और आपसे मेरा सवाल भी ठीक वही है, मैं नहीं जानता आप वित्तीय मुश्किलें क्यों चाहेंगे। अगर आप कारण खोजना ही चाहते हैं तो मैं आपको मिलियनेयर माइंड इंटेंसिव सेमिनार में भाग लेने के लिए आमंत्रित करता हूं। यहाँ आप धन के अपने ब्लूप्रिंट को पहचानेंगे, जवाब आपको ठीक सामने होगा। खरी भाषा में कहा जाए तो अगर आप मनचाही दौलत हासिल करना नहीं पा रहे हैं तो इस बात की काफी संभावना है कि अव्वल तो आप अवचेतन रूप से सचमुच दौलत नहीं चाहते हैं, या दूसरी बात, आप वो काम करने के इच्छुक नहीं हैं जो इसे पाने के लिए किया जाना चाहिए। आइए इसे और टटोलते हैं। दरअसल तथाकथित चाह के तीन स्तर होते हैं। पहला स्तर है मैं अमीर बनना चाहता हूँ। इसका मतलब है मैं दौलत ले लूंगा, मगर तभी जब यह मेरी गोद में गिरेगी। सिर्फ चाहना बेकार है। क्या आपने गौर किया है कि चाहने से हमेशा वो चीज मिल नहीं जाती है? इस बात पर भी ध्यान दें कि मैंने बिना चाहने से चाहते और ज्यादा बढ़ जाती है। चाहना आदत बन जाता है और यह सिर्फ खुद की ओर ले जाता है। इस तरह एक ऐसा चक्र बन जाता है जो कभी नहीं, जो कहीं नहीं ले जाता है। सिर्फ चाहने भर से दौलत नहीं आ जाती है। इस बात की सच्चाई का सबूत क्या है? नजरें घुमाकर हकीकत देख लें। बिलियनों लोग अमीर बनना चाहते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ही अमीर हैं। चाहने का दूसरा स्तर है मैं अमीर बनने का चुनाव करता हूँ। इसमें अमीर बनने का फैसला शामिल है। चुनाव करने में ज्यादा सशक्त ऊर्जा है और इसके साथ अपनी वास्तविकता का निर्माण करने की जिम्मेदारी आप पर आ जाती है। फैसला शब्द लैटिन भाषा डिसाइडर से आया हुआ है, जिसका मतलब है किसी भी अन्य विकल्प को खत्म कर देना। चुनना बेहतर होता है, लेकिन सर्वश्रेष्ठ नहीं। चाहने का तीसरा स्तर है, मैं अमीर बनने के लिए समर्पित हूँ। समर्पण, कमिटमेंट शब्द की परिभाषा है बिना किसी संकोच के निष्ठापूर्वक पूरी तरह से जुट जाना। इसका मतलब है कोई असर बाकी नहीं रखना, कोई कसर बाकी नहीं रखना, दौलत हासिल करने के लिए हर काम में अपना सौ प्रतिशत योगदान देना। इसका मतलब है कि हर वह काम करने की इच्छा जो इसके लिए जरूरी हो, उतने समय तक करने की इच्छा जितने समय तक जरूरी हो। यह योद्धा का तरीका है। कोई बहाने, कोई अगर, कोई मगर, कोई शायद नहीं, और असफलता स्वीकार करने का कोई विकल्प नहीं है। योद्धा का तरीका आसान है, मैं या तो अमीर बनूंगा या इस कोशिश में मर जाऊंगा। मैं अमीर बनने के लिए समर्पित हूँ। खुद से यह कहने की कोशिश करें, आपके सामने क्या आता है। कुछ लोगों के लिए यह शक्तिदायक होता है, बाकी लोगों को घबराहट महसूस होती है। ज्यादातर लोग कभी अमीर बनने के प्रति सचमुच समर्पित नहीं हो पाते हैं। अगर आप उनसे पूछें, क्या आप अपनी जिंदगी दांव पर लगा सकते हैं कि अगले दस साल में आप दौलतमंद बन जाएंगे, तो ज्यादातर कहेंगे बिल्कुल नहीं। अमीर और गरीब लोगों के बीच यही फर्क है। लोग अमीर बनने के लिए सचमुच समर्पित नहीं होते हैं, सिर्फ इसलिए वो अमीर नहीं होते हैं और उनके अमीर होने की संभावना भी नहीं है। कुछ लोग कह सकते हैं, हार्व, आप यह क्या कह रहे हैं? मैं दिन भर काम करता हूँ, मैं सचमुच कड़ी मेहनत करता हूँ, जाहिर है मैं अमीर बनने के लिए समर्पित हूँ। मेरा जवाब होगा, आप कोशिश कर रहे हैं, इसका कोई मतलब नहीं है। समर्पण की परिभाषा पूरी तरह से जुटना है। मुख्य शब्द पूरी तरह से है। इसका मतलब है कि आप हर चीज लगा रहे हैं और मेरा मतलब है अपनी हर चीज। मैं जिन वित्तीय रूप से असफल लोगों को जानता हूं, उनमें से ज्यादातर की सीमाएं हैं कि वो कितना काम करने के इच्छुक हैं, वो कितना जोखिम लेने के इच्छुक हैं और वो कितना त्याग करने के इच्छुक हैं। हालांकि वो सोचते हैं कि वो सब कुछ करने के इच्छुक हैं, लेकिन गहरे सवाल पूछने पर मुझे हमेशा यह पता चलता है कि उनकी बहुत सी शर्तें हैं कि वो सफल होने के लिए क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे। मुझे आपको यह बताते हुए अफसोस है, लेकिन अमीर बनना बगीचे में टहलने जैसा नहीं है और जो इससे अलग बात कहता है वह या तो मुझसे बहुत ज़्यादा जानता है या फिर झूठ बोल रहा है। मेरा अनुभव यह है कि अमीर बनने के लिए एकाग्रता, साहस, ज्ञान, विशेषता, शत प्रतिशत प्रयास, कभी हार ना मानने के नजरिए और जाहिर है अमीर मानसिकता की जरूरत होती है। आपको अपने दिल की गहराई में यकीन करना होता है कि आप दौलत बना सकते हैं और आप पूरी तरह से इसके हकदार हैं। एक बार फिर, इसका सचमुच मतलब यह है कि अगर आप दौलतमंद बनने के लिए पूरी तरह और सचमुच समर्पित नहीं है तो संभावना है कि आप बन भी नहीं पाएंगे।
क्या आप हर दिन 16 घंटे काम करने के इच्छुक हैं? अमीर लोग होते हैं। क्या आप हर हफ़्ते सातों दिन काम करने और अपने ज़्यादातर वीकेंड्स की मौज मस्ती छोड़ने के इच्छुक हैं? अमीर लोग होते हैं। क्या आप अपने परिवार या मित्रों से मिलने और अपने मनोरंजन व शौक को त्याग करने के इच्छुक हैं? अमीर लोग होते हैं। क्या आप अपना सारा समय, ऊर्जा और शुरुआती पूंजी बिना लाभ की गारंटी वाले जोखिम भरे कामों में लगाने के इच्छुक हैं? अमीर लोग होते हैं। अमीर लोग कुछ समय तक यह सब करने के इच्छुक रहते हैं। वो आशा करते हैं कि उनका लक्ष्य थोड़े समय में ही पूरा हो जाएगा, लेकिन अक्सर लंबा समय लगता है। अमीर लोग ऊपर बताए गए सभी काम करने के लिए तैयार और इच्छुक होते हैं। तो क्या आप हैं? शायद आप खुशकिस्मत होंगे और आपको ज़्यादा लंबे समय तक या मेहनत से काम नहीं करना पड़ेगा या किसी चीज़ का त्याग नहीं करना पड़ेगा। आप ऐसी कामना कर सकते हैं, लेकिन मुझे पता है कि ऐसा होगा नहीं। दोबारा बता दूँ, अमीर लोग अपने लक्ष्य तक पहुँचने की खातिर ज़रूरी हर काम करने को समर्पित होते हैं। बात खत्म। बहरहाल, यह देखना दिलचस्प है कि एक बार जब आप समर्पित हो जाते हैं तो ब्रह्मांड आपकी मदद करने के लिए आगे आ जाता है। मेरा एक प्रिय अंश एक्सप्लोरर सहायकी खोजी डब्ल्यू एच मरे का है, जिन्होंने एक शुरुआत हिमालय पर्वतारोहण अभियान के दौरान यह लिखा था, जब तक इंसान समर्पित नहीं है, तब तक झिझक है, पीछे हटने की संभावना है, हमेशा प्रभावहीनता है। पहल शक्ति संबंधी सभी कार्यों में एक मूलभूत सच्चाई है, जिसका अज्ञान असंख्य विचारों और बेहतरीन योजनाओं का गला घोंट देता है। जिस पल इंसान खुद को निश्चित रूप से समर्पित कर देता है, ब्रह्मांड भी उसकी मदद के लिए आगे आ जाता है। उस निर्णय से बहुत सी घटनाएँ उत्पन्न होती है और व्यक्ति को अप्रत्याशित घटनाएँ या मुलाकातों से हर तरह की भौतिक मदद मिलने लगती है, जिसकी कल्पना उसने सपने में भी नहीं की होगी। दूसरे शब्दों में, ब्रह्मांड आपकी मदद करेगा, मार्गदर्शन देगा, सहयोग देगा और यहाँ तक कि आपके लिए चमत्कार भी करेगा, लेकिन पहले आपको समर्पित होना होता है। घोषणा, दिल पर हाथ रखकर कहें, मैं अमीर बनने के लिए समर्पित हूँ। अब अपना सिर छुएँ और कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। Millionaire मस्तिष्क की गतिविधियाँ। एक एक छोटा पैराग्राफ लिखें कि दौलतमंद बनना आपके लिए महत्वपूर्ण क्यों है। साफ साफ बताएँ। किसी दोस्त या परिवार के सदस्य से मिलें जो आपकी मदद करने का इच्छुक हो। उस व्यक्ति को बताएँ कि आप ज़्यादा बड़ी सफलता के उद्देश्य से समर्पण की शक्ति को जागृत करना चाहते हैं। अपना हाथ दिल पर रखें, उस व्यक्ति की आँखों में देखें और नीचे दिया गया वाक्य कहें, मैं और अपना नाम यहाँ पर तारीख, समय तक Millionaire या इससे ज़्यादा बनने के लिए समर्पित हूँ। अपने पार्टनर से यह जवाब देने को कहें, मैं आप में यकीन करता हूँ। फिर आप कहें, धन्यवाद। पुनश्च आपके समर्पण को सशक्त बनाने के लिए आपको आमंत्रित करता हूँ कि आप वेबसाइट पर सीधे मेरे सामने अपने समर्पण की घोषणा कर दें और फिर उसका प्रिंटआउट निकालकर अपनी दीवार पर टांग दें। दोबारा पुनश्च इस बात पर गौर करें कि समर्पण से पहले और बाद में आपको कैसा महसूस होता है। अगर आपको स्वतंत्रता का एहसास होता है तो आप सही रास्ते पर हैं। अगर आपको डर का एहसास होता है तो भी आप सही रास्ते पर हैं। अगर आप इसे करने की जहमत ही नहीं उठाते तो आप में अब भी हर काम करने की इच्छा वाली मानसिकता नहीं है, या आपकी मानसिकता यह है, मुझे यह अजीब काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोनों में से चाहे जो स्थिति हो, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, आप आज तक जिस रास्ते पर चल रहे थे उसी ने ही आपको यहाँ तक पहुँचाया है जहाँ आप इस वक्त हैं। दौलत की फाइल चार। अमीर लोग बड़ा सोचते हैं, गरीब लोग छोटा सोचते हैं। हमारे एक सेमिनार में एक प्रशिक्षक था जिसकी नेटवर्थ सिर्फ तीन साल में ढाई लाख से साठ करोड़ डॉलर हो गई। जब उससे इसका रहस्य पूछा गया तो उसने कहा, जब मैंने बड़ा सोचना शुरू किया तो हर चीज बदल गई। मैं आपको आमदनी का नियम बताना चाहता हूँ। आप बाजार के अनुसार जो मूल्य देते हैं, आपको उसी के अनुपात में भुगतान मिलता है। प्रमुख शब्द मूल्य है। यह जानना महत्वपूर्ण है कि बाजार में आपके मूल्य का चार तत्व तय करते हैं: आपूर्ति, मांग, गुणवत्ता और मात्रा। मेरे अनुभव में जो तत्व ज्यादातर लोगों के लिए सबसे बड़ी चुनौती पेश करता है वह है मात्रा। मात्रा, क्वालिटी के तत्वों का मतलब आसान है। आप अपने कित सॉरी क्वांटिटी के तत्वों का मतलब आसान है। आप अपने कितने मूल्य को बाजार तक सचमुच पहुंचाते हैं। इसे कहने का एक और तरीका यह है कि आप कितने लोगों की सेवा करते हैं या उन्हें प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए, मेरे बिजनेस में कुछ प्रशिक्षण एक समय में 20 लोगों के छोटे समूह को सीखना पसंद करते हैं। कई प्रशिक्षक कमरे में 100 प्रतिभागियों के साथ आरामदेह होते हैं, बाकी 500 लोग को सीखना पसंद करते हैं और कुछ तो हजार से 5000 या इससे ज़्यादा प्रतिभागियों को सिखाना पसंद करते हैं। क्या इन प्रशिक्षणों की आमदनी में अंतर है? बिल्कुल है। नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस पर गौर करें। अगर एक व्यक्ति की डाउनलाइन में दस लोग हों और दूसरे व्यक्ति की डाउनलाइन में दस हज़ार लोग हों तो क्या आपकी आय में अंतर होगा? निश्चित रूप से होगा। इस पुस्तक की शुरुआत में मैंने जिक्र किया था कि मैं रिटेल फिटनेस स्टोर्स की चेन का मालिक था। जिस पल मैंने इस बिजनेस में जाने का विचार किया, उसी पल से मेरा इरादा सौ सफल स्टोर खोलकर लाखों लोगों को प्रभावित करना था। दूसरी तरफ मुझसे छह महीने बाद काम शुरू करने वाले मेरे प्रतिभागी का इरादा सिर्फ एक सफल स्टोर खोलना था। अंत में उसे अच्छी आमदनी मिली, जबकि मैं अमीर बन गया था। आप अपनी जिंदगी कैसे जीना चाहते हैं? आप खेल को कैसा खेलने चाहते हैं? आप मेजर लीग में खेलना चाहते हैं या माइनर लीग में? बड़े बड़ों में या छुटभैयों में? आप बड़ा खेलना चाहते हैं या छोटा? चुनाव आपका है। ज्यादातर लोग छोटा खेलने का चुनाव करते हैं। क्यों? पहली बात तो डर के कारण। वो असफलता से बुरी तरह घबराते हैं, जबकि सफलता से तो और भी ज्यादा घबराते हैं। दूसरी बात, लोग छोटा इसलिए खेलते हैं क्योंकि वो छोटा महसूस करते हैं, वो नाकाबिल महसूस करते हैं, वो ऐसा महसूस नहीं करते जैसे वो पर्याप्त अच्छे या महत्वपूर्ण हो जो दूसरों के जीवन में वास्तविक अंतर ला सकें। लेकिन यह जान लें, आपका जीवन सिर्फ आपके लिए ही नहीं है, यह दूसरों को योगदान देने के लिए भी है। यह अपने मिशन के प्रति सच्चा होने के लिए है। इस समय धरती पर आपके रहने के पीछे का कारण है, उसे जीने के बारे में है। यह दुनिया के पजल में अपना टुकड़ा जोड़ने के बारे में है। लोग अपने अहं से फंसकर यह मानने लगते हैं कि हर चीज मेरे, मेरे और सिर्फ मेरे चारों तरफ घूमती है। लेकिन अगर आप सच्चे अर्थों में अमीर बनना चाहते हैं तो यह सिर्फ आपके बारे में नहीं हो सकता। इसमें तो दूसरों के जीवन में सकारात्मक योगदान देना शामिल होता है। हमारे समय के एक महान आविष्कारक और दार्शनिक बकमिनिस्टर फुलर ने कहा है, हमारे जीवन का उद्देश्य इस पीढ़ी और आगे आने वाली पीढ़ियों के मूल्य, लोगों का मूल्य बढ़ाना है। हम इस धरती पर अपने नैसर्गिक गुण लेकर आते हैं, यानी हम कुछ चीजों में स्वाभाविक रूप से निपुण होते हैं। यह उपहार आपको किसी खास कारण से दिए जाते हैं, इनका उपयोग करने तथा दूसरों को लाभ पहुंचाने के लिए। शोध से पता चलता है कि सबसे सुखी लोग वो होते हैं जो अपने नैसर्गिक गुणों का अधिकतम उपयोग करते हैं। जीवन में आपके मिशन का एक हिस्सा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपने नैसर्गिक गुणों का लाभ पहुंचाना और उनका मूल्य बढ़ाना होता है। इसका मतलब है आपको बड़ा खेलने की इच्छा रखनी होगी। क्या आप उद्यमी की परिभाषा जानते हैं? हम अपने कोर्स में इस परिभाषा का प्रयोग करते हैं, जो दूसरे की समस्या लाभ के साथ सुलझाता है वह सही है उद्यमी। समस्या सुलझाने वाले से ज्यादा कुछ नहीं है। तो मैं आपसे पूछता हूँ, आप ज्यादा लोगों के लिए समस्याएं सुलझाएंगे या कम लोगों के लिए? अगर आपका जवाब ज्यादा है तो आपको ज्यादा बड़ा सोचने की जरूरत है और आपको बहुत बड़ी संख्या में हजारों, यहाँ तक कि लाखों लोगों की मदद करने का फैसला करना होगा। परिणाम स्वरूप आप जितने ज़्यादा लोगों की मदद करेंगे, आप उतने ही ज़्यादा समृद्ध बन जाएंगे, मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से, आध्यात्मिक रूप से और बेशक आर्थिक रूप से भी। इसे समझने में कोई गलती ना करें। इस धरती पर हर व्यक्ति का एक मिशन या उद्देश्य है। अगर आप इस वक्त जिंदा है तो इसका कोई कारण है। रिचर्ड्स बाख ने अपनी पुस्तक जोनाथन लिविंगस्टन सिंगल में पूछा है, मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा मिशन पूरा हो गया है? जवाब, अगर आप अब भी सांस ले रहे हैं तो आपका मिशन पूरा नहीं हुआ है। मैं देखना चाहता हूं कि बहुत से लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं। बहुत से लोग अपने कर्तव्य या संस्कृत भाषा के धर्म को नहीं निभा रहे हैं। मैं देखना चाहता हूं कि बहुत से लोग बहुत छोटे छोटे खेल खेल रहे हैं और बहुत से लोग अपने डर पर आधारित अहं के स्वरूपों को खुद पर शासन करने दे रहे हैं। परिणाम यह है कि हम में से ज़्यादातर लोग अपनी पूरी क्षमता तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, अपने जीवन के संदर्भ में भी और दूसरों के प्रति अपने योगदान के मामले में भी। मूल मुद्दा यह है, अगर आप नहीं तो फिर कौन? एक बार फिर, हर व्यक्ति का अपना अनूठा उद्देश्य होता है। हो सकता है आप रियल एस्टेट निवेशक हों और मकान खरीदकर उन्हें किराए पर उठाते हों तथा कैश फ्लो व मूल्य वृद्धि का लाभ उठाते हों। आपका मिशन क्या है? आप कैसे मदद करते हैं? इस बात की अच्छी संभावना है कि आप अपने सस्ते मकान खोजने में परिवारों की मदद करके अपने समुदाय का मूल्य बढ़ा रहे हैं, जो इसके बिना उन्हें नहीं मिल सकता था। अब सवाल यह है कि आप कितने लोगों की मदद कर सकते हैं? क्या आप एक के बजाय दस की, दस के बजाय बीस, बीस के बजाय सौ की मदद करने के इच्छुक हैं? बड़े खेल से मेरा यही मतलब है। अपनी अद्भुत पुस्तक और रिटर्न टू love में मेरियन विलियमसन ने इसे इस तरह लिखा है, आप ईश्वर की संतान हैं। आपके छोटा खेलने से दुनिया का भला नहीं होता है। बाकी लोग आपके आसपास असुरक्षित महसूस न करें, यह सोचकर सिकुड़ने में कोई दिव्यता नहीं है। हमारे रचयिता का इरादा यह था कि हम सभी उसी तरह चमकें जिस तरह बच्चे चमकते हैं। हम ईश्वर की दिव्यता को प्रकट करने के लिए पैदा हुए हैं, जो हमारे भीतर है। यह हम में से सिर्फ कुछ लोगों में नहीं है, यह हर एक में है। और जब हम अपनी खुद की रोशनी को चमकने देते हैं तो हम अचेतन रूप से दूसरे लोगों को भी ऐसा ही करने की अनुमति दे देते हैं। जब हम अपने खुद के डर से मुक्त होते हैं तो हमारी उपस्थिति अपने आप दूसरों को मुक्त कर देती है। दुनिया को इस बात की जरूरत नहीं है कि इससे ज़्यादातर लोग छोटा खेलें। यह छिपना बंद करने और बाहर कदम रखने का समय है। यह अपनी ज़रूरतों को छोड़ने और नेतृत्व करने का समय है। यह अपने नए नैसर्गिक गुण छिपाकर रखने या उनके ना होने का नाटक करने के बजाय उन्हें बांटने का समय है। यह अपने जीवन का खेल बड़े पैमाने पर शुरू करने का समय है। सारांश यह है कि छोटी सोच और छोटे काम दिवालियेपन और असंतुष्टि की ओर ले जाते हैं। बड़ी सोच और बड़े काम दौलत व सार्थकता की ओर ले जाते हैं। चुनाव आपका है। घोषणा, दिल पर हाथ रखकर कहें, मैं बड़ा सोचता हूँ, मैं हज़ारों लोगों की मदद करने का चुनाव करता हूँ। अब अपना सिर छूकर कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। Millionaire मस्तिष्क की गतिविधियाँ। लिख लें कि आपके हिसाब से आपके नैसर्गिक गुण क्या है। ये वो चीज़ हैं जिनमें आप हमेशा से स्वाभाविक रूप से अच्छे हैं। यह भी लिख लें कि आप अपने जीवन में और ख़ास तौर पर अपने कामकाज में इन गुणों का ज़्यादा इस्तेमाल कैसे और कहाँ कर सकते हैं। लिख लें या लोगों के समूह के साथ विचार मंथन करें कि आप इस समय अपने काम या बिज़नेस में जितने लोगों को प्रभावित करते हैं, उससे दस गुना ज़्यादा लोगों की समस्याओं को किस तरह सुलझा सकते हैं। कम से कम तीन अलग अलग रणनीतियाँ बना लें, लिवरेज के बारे में सोचें। दौलत की फ़ाइल पाँच। अमीर लोग अवसरों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, गरीब लोग बाधाओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं। अमीर लोग अवसरों को देखते हैं, गरीब लोग बाधाओं को देखते हैं। अमीर लोग विकास की संभावनाएँ देखते हैं, गरीब लोग हानि की आशंकाएँ देखते हैं। अमीर लोग पुरस्कारों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, गरीब लोग जोखिमों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। मामला युगों पुराने सवाल का है, गिलास आधा खाली है या आधा भरा है, लेकिन यहाँ हम सकारात्मक चिंतन की बात नहीं कर रहे हैं, हम तो दुनिया को देखने के आपके आदतन दृष्टिकोण की बात कर रहे हैं। गरीब लोग डर के आधार पर विकल्प चुनते हैं। उनका दिमाग लगातार यह खोजता है कि किसी स्थिति में क्या गलत है या गलत हो सकता है। उनकी मूलभूत मानसिकता होती है, अगर यह काम नहीं करेगा तो क्या होगा या अक्सर यह काम नहीं करेगा। मध्यम वर्गीय लोग थोड़ा ज़्यादा आशावादी होते हैं। उनकी मानसिकता होती है, मुझे उम्मीद है कि यह काम करेगा। जैसा हम पहले भी कह चुके हैं, अमीर लोग अपने जीवन में मिलने वाले परिणामों की ज़िम्मेदारी लेते हैं और इस मानसिकता से काम करते हैं, यह काम करेगा क्योंकि मैं इससे काम करवाऊँगा। अमीर लोग सफलता की उम्मीद करते हैं। उन्हें अपनी क्षमताओं पर भरोसा होता है, उन्हें अपनी रचनात्मकता पर भरोसा होता है, उन्हें यकीन होता है कि अगर वो कामयाब ना हुए तो वो सफल होने का दूसरा तरीका खोज सकते हैं। आमतौर पर लाभ जितना ज़्यादा बड़ा होता है, जोखिम भी उतना ही ज़्यादा होता है, क्योंकि अमीर लोग लगातार अवसर देखते हैं, इसलिए वो जोखिम लेने के इच्छुक होते हैं।
अमीरों को यकीन होता है कि अगर बुरे से बुरा भी हो जाए तो भी वो हमेशा अपनी दौलत वापस पा सकते हैं। दूसरी तरफ गरीब लोग असफलता के बारे में लगातार आशंकित रहते हैं। उन्हें खुद पर और अपनी योग्यताओं पर भरोसा नहीं होता। गरीब लोग यह मानते हैं कि अगर स्थिति गड़बड़ हो गई तो वह तबाह हो जाएंगे, क्योंकि वो लगातार बाधाओं को देखते हैं, इसलिए वो आमतौर पर जोखिम लेने के अनिच्छुक होते हैं। जोखिम नहीं तो लाभ नहीं। रिकॉर्ड के लिए हम ये कहना चाहते हैं कि जोखिम लेने का इच्छुक होने का यह मतलब नहीं है कि आप पैसे गंवाने के इच्छुक रहें। अमीर लोग सोच समझकर जोखिम लेते हैं। इसका मतलब है कि वो शोध करते हैं, आकलन करने में मेहनत करते हैं और फिर ठोस जानकारी तथा तथ्यों के आधार पर निर्णय लेते हैं। क्या अमीर लोग सोच विचार में बहुत समय लगाते हैं? नहीं, वो कम से कम समय संभव समय में जानकारी इकट्ठी करते हैं और फिर उस जानकारी के आधार पर यह फैसला करते हैं कि फला काम किया जाए या नहीं। हालांकि गरीब लोग दावा करते हैं कि वो अवसर के लिए तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आमतौर पर यह टाल मटोल करने का बहाना होता है। वो बुरी तरह घबराए होते हैं। वो हफ्तों, महीनों और यहाँ तक कि बरसों तक हूँ हाँ करते रहते हैं और आमतौर पर जब तक अवसर हाथ से निकल जाता है। अक्सर वो अपनी स्थिति को तर्कसंगत बनाने के लिए कहते हैं, मैं तो तैयारी कर रहा था। निश्चित रूप से ऐसा ही था, लेकिन जब वो तैयारी कर रहे थे तब तक अमीर आदमी अंदर गया, बाहर निकला और इस दौरान उसने ढेर सारी दौलत कमा ली। मैं जानता हूं कि मैं आगे जो कहने वाला हूं वो आपको थोड़ा अजीब लग सकता है क्योंकि मैं स्वयं की जिम्मेदारी पर बहुत जोर देता हूं। बहरहाल मेरा मानना है कि अमीर बनने या किसी भी चीज में सफल होने में किस्मत का भी हाथ होता है। हो सकता है कि फुटबॉल मैच में विरोधी टीम का खिलाड़ी आपका एक गज की रेखा पर आपका नियंत्रण खो दे, जबकि खेल खत्म होने में सिर्फ एक मिनट का समय बाकी हो और इस वजह से आपकी टीम मैच जीत जाए। गोल्फ में कोई गड़बड़ शॉट बाहरी सीमा पर लगे पेड़ से टकराकर वापस घास पर लौट जाए और हॉल में सिर्फ तीन इंच दूरी पर रुक जाए। बिजनेस में आपके कितनी बार उस व्यक्ति के बारे में सुना है जिसने बाहरी इलाके का कोई प्लॉट खरीदा और दस साल बाद उसे किसी बड़े कॉरपोरेशन ने वहां पर शॉपिंग सेंटर या ऑफिस बिल्डिंग बनाने का फैसला किया। परिणाम यह हुआ कि वह निवेशक एकाएक अमीर बन गया। तो अब बताएं कि यह उसका बुद्धिमत्तापूर्ण व्यावसायिक निर्णय था या खुशकिस्मती थी। मेरा अंदाजा है कि कुछ हद तक दोनों ही था। बहरहाल मुद्दे की बात यह है कि किस्मत या कोई भी अच्छी चीज आपकी राह में तब तक नहीं आएगी जब तक कि आप किसी तरह का कोई काम शुरू ही ना करें। वित्तीय सफलता पाने के लिए आपको कुछ करना होगा, कुछ खरीदना होगा या कुछ शुरू करना होगा और जब आप ऐसा करते हैं तो क्या यह किस्मत है या ब्रह्मांड है या उच्चतर शक्ति है जो चमत्कारीय तरीके से आपकी मदद करती है, क्योंकि आपने वह काम करने का साहस और समर्पण दिखाया। मुझे लगता है कि ऐसा किस वजह से होता है यह ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण बात तो यह है कि ऐसा होता है। दूसरा प्रमुख सिद्धांत जिसे यहाँ पर बताना उचित होगा कि यह है कि अमीर लोग उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जिन्हें वो चाहते हैं, जबकि गरीब लोग उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जिन्हें वो नहीं चाहते। एक बार फिर ब्रह्मांड का नियम कहता है कि आप जिस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं वह बढ़ती है। क्योंकि अमीर लोग हर समय अवसरों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, इसलिए उन्हें ढेर सारे अवसर मिल जाते हैं। उनकी सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि उन्हें पैसे कमाने की इतनी सारी संभावनाएँ मिलती है कि वो उन सबको नहीं संभाल पाते हैं। दूसरी तरफ क्योंकि गरीब लोग हर चीज़ में बाधाओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं, इसलिए उनके सामने ढेर सारी बाधाएँ आ जाती है। उनकी सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि उन्हें इतनी अविश्वसनीय बाधाएँ नजर आती है कि वो उन सबको नहीं संभाल पाते हैं। कारण बिल्कुल साफ है, आपकी एकाग्रता किस क्षेत्र में है, इसी से तय होता है कि जीवन में आपको क्या मिलता है। अवसरों पर ध्यान केंद्रित करेंगे तो अवसर मिलेंगे, बाधाओं पर ध्यान केंद्रित करेंगे तो बाधाएँ मिलेगी। यह नहीं कह रहा हूँ कि समस्याओं की परवाह ना करें। जाहिर है हम समस्याएँ जब समस्याएँ आएँ तो उनसे तत्काल निपटें, लेकिन अपनी निगाह लक्ष्य पर जमाए रखें और लगातार उसकी ओर बढ़ते रहें। अपना समय और ऊर्जा अपनी मनचाही चीज को साकार करने में लगाएँ। जब बाधाएँ आएँ तो उनका सामना करें और फिर तत्काल अपनी निगाह लक्ष्य पर जमा लें। जिंदगी में आपका लक्ष्य समस्या सुलझाना नहीं है। आपको अपना सारा समय आग बुझाने में नहीं बिताना है। जो लोग ऐसा करते हैं वो पीछे रह जाते हैं। आप अपना समय और ऊर्जा विचार तथा कर्म में लगाएँ और अपने लक्ष्य की ओर लगातार आगे बढ़ते रहें। क्या आप बहुत साधारण लेकिन उतनी ही दुर्लभ सलाह चाहते हैं? तो वह सवाल यह है कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो पैसे बनाने, रोक कर रखने और निवेश करने पर ध्यान केंद्रित करें। अगर आप गरीब बनना चाहते हैं तो पैसा खर्च करने पर ध्यान केंद्रित करें। आप चाहे हजारों पुस्तक पढ़ लें या सफलता के मंत्र बताने वाले सैकड़ों कोर्स में चले जाएँ, लेकिन मुद्दे की बात यह है, याद रखें, आप जिस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं वह बढ़ती है। अमीर लोग यह भी समझते हैं कि किसी को भी सारी जानकारी पहले से नहीं मिल सकती है। हमारे एक कार्यक्रम एनलाइट्स वॉरियर ट्रेनिंग में हम लोगों को प्रशिक्षित करते हैं कि वो हर चीज़ के बावजूद अपनी आंतरिक शक्ति का इस्तेमाल करके सफलता हासिल कर लें। इस कोर्स में हम एक सिद्धांत सिखाते हैं, तैयार रहो, गोली चलाओ, निशाना साधो। इसका क्या मतलब है? कम से कम समय में जितनी अच्छी तैयारी कर सकते हो कर लें, फिर कर्म करें, फिर रास्ते में सुधार करते जाएँ। यह सोचना मूर्खता है कि आप भविष्य में हो रही वाली सारी घटना का पहले से अनुमान लगा सकते हैं। यह मानकर खुद को धोखा ना दें कि आप भविष्य में आने वाली हर परिस्थिति से निपटने की तैयारी कर सकते हैं और खुद को उससे सुरक्षित रख सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि ब्रह्मांड में सीधी लकीरें नहीं होती है? जिंदगी बिल्कुल सीधी लकीरों में नहीं चलती है। यह तो बल खाती नदी की तरह बहती है। अक्सर आपको सिर्फ अगला मोड़ ही दिखता है और वहां पहुंचने के बाद ही आपको उसके आगे का दृश्य दिखाई देता है। विचार यह है कि आपके पास जो भी हो, आप जहां भी हो, खेल में उतर जाएं। मैं इसे गलियारे में प्रवेश करना चाहता हूं। मिसाल के तौर पर बरसों पहले मैं फोर्ट लॉडरडेल, फ्लोरिडा में रात्रिकाल के डेजर्ट कैफे खोलने की योजना बना रहा था। मैंने जगह के विकल्पों और बाजार का अध्ययन किया। इसके साथ ही मैंने पता लगाया कि मुझे किन सामानों की जरूरत है। मैंने केक, पाई, आइसक्रीम और कॉफी के उपलब्ध प्रकारों पर भी शोध किया। नतीजा क्या निकला? पहली बड़ी समस्या, मैं मोटा हो गया था। शोध के चक्कर में खाने पीने से मुझे कोई मदद नहीं मिली थी। तो मैंने खुद से पूछा, हार्ब, इस बिजनेस का अध्ययन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? फिर मैंने हार्ब नाम के इस आदमी की बात सुनी जो जाहिर है मुझसे ज्यादा स्मार्ट था। अगर आप सचमुच किसी व्यवसाय की बारीकियां सीखना चाहते हैं तो उसमें उतर जाएं। आपको पहले दिन से ही उसका मालिक बनने की जरूरत नहीं है। उस बिजनेस में नौकरी कर लो और गलियारे में पहुंच जाओ। आप किसी रेस्टोरेंट में झाड़ू लगाकर या बर्तन मांजकर उसके बारे में जितना जानेंगे उतना बाहर रहकर दस साल के शोध में भी नहीं जान पाएंगे। मैंने आपको बताया था ना कि वह मुझसे बहुत स्मार्ट था और मैंने यही किया। मैंने मदर बटलर पाई शॉप में नौकरी कर ली। काश मैं आपको बता सकता कि उन्होंने तत्काल मेरे बेहतरीन गुणों को पहचान लिया और पहले दिन ही मुझे सीईओ बना दिया। लेकिन ना जाने क्यों वो मेरे प्रशासनिक नेतृत्व गुणों को नहीं देख पाए और उन्होंने इसकी परवाह नहीं की और इसलिए मैंने बस बॉय के रूप में काम शुरू किया। हाँ, फर्श पर झाड़ू लगाना और जूठे बर्तन हटाना। इरादे की शक्ति भी कितनी मजेदार ढंग से काम करती है, है ना? आपको लग रहा होगा कि यह काम करते करने के लिए मुझे अपने आत्मसम्मान को भूलना पड़ा होगा, लेकिन सच्चाई तो यह है कि मैंने इसे इस तरह से देखा ही नहीं। मैं तो डेजर्ट बिजनेस सीखने के मिशन पर था। मैं किसी दूसरे के टिकट पर मिली सीखने के लिए इस अवसर के लिए कृतज्ञ था और इस बात पर भी मुझे जेब खर्च के लिए थोड़ी चिल्लर भी मिल रही थी। बस बॉय के अपने काम के दौरान मैंने मैनेजर से बातचीत करने में ज़्यादा से ज़्यादा समय लगाया और आमदनी तथा लाभ के बारे में जानकारी ली। मैंने बॉस की जांच करके सप्लायर के नाम पता किए। यही नहीं, मैंने चार बजे सुबह उठकर बेकर की मदद की ताकि बर्तनों, मूल सामग्री और उत्पन्न हो सकने वाली समस्याओं के बारे में जाना जा सके। पूरा सप्ताह गुजर गया और मुझे लगता है कि मेरा काम काफ़ी अच्छा रहा होगा क्योंकि मैनेजर ने मुझे बिठाकर पाई खिलाई और मुझे कैशियर बनाने के प्रस्ताव रखा। मैंने इसके बारे में काफ़ी लंबे समय तक, यानी लगभग एक सेकंड तक सोचा और फिर जवाब दिया, नहीं, धन्यवाद। पहली बात तो ये थी कि कैश रजिस्टर के पीछे फंसा रहकर मैं ज़्यादा नहीं सीख सकता था और दूसरी बात, मैं जो सीखने आया था वो मैं पहले ही सीख चुका था, मिशन पूरा हो चुका था। तो गलियारे में रहने से मेरा यही मतलब है, इसका मतलब उस क्षेत्र में दाखिल होना है जहां आप भविष्य में रहना चाहते हैं। आप किसी भी ओहदे से यह काम शुरू कर सकते हैं। यह किसी बिजनेस के बारे में सीखने का सबसे अच्छा तरीका है, क्योंकि जब आप इसे अंदर से देखते हैं। दूसरी बात, आपको जिन संपर्कों की ज़रूरत है अंदर रहकर आप उन्हें आसानी से बना सकते हैं, जो आप बाहर रहकर कभी नहीं कर सकते। तीसरी बात, जब आप गलियारे में पहुंच जाते हैं तो आपके लिए अवसर के कई अन्य द्वार खुल जाते हैं। यानी एक बार जब आप देख लेते हैं कि सचमुच क्या हो रहा है तो हो सकता है कि आपको उस बिजनेस का कोई खास क्षेत्र पता लग जाए जिस पर आपने पहले ध्यान नहीं दिया था। चौथी बात, आपको यह पता लग सकता है कि आप असल में उस बिजनेस को पसंद ही नहीं करते हैं और ईश्वर का शुक्र है कि आपको यह बात ज़्यादा गहराई में गए बिना ही पता चल गई। तो मेरे मामले में इनमें क्या हुआ? जब मैं मदर बटलर से बाहर निकला तो मुझसे पाई की गंध या शक्ल बर्दाश्त ही नहीं हुई। दूसरी बात, मेरे काम छोड़ने के अगले ही दिन बेकर भी काम छोड़कर चला गया। उसने मुझे फ़ोन करके बताया कि उसे एक लोकप्रिय नए व्यायाम उपकरण का पता चला है जिसका नाम ग्रेविटी गाइडेंस इन्वर्शन बूट्स था। आपने अमेरिकन जिगोली फिल्म्स में रिचर्ड गेयर को इन्हें पहनकर उल्टा लटकते देखा होगा। बेकर यह जानना चाहता था कि क्या इन जूतों में मेरी दिलचस्पी है। जूते देखकर मैंने फैसला किया कि जूते तो पटाखा थे, लेकिन वह बेकर जोरदार नहीं था, इसलिए मैं अपने दम पर ही यह काम करने लगा। मैं वो जूते स्पोर्ट्स गुड्स और डिपार्टमेंट स्टोर्स में बेचने लगा। मैंने गौर किया कि इन रिटेल आउटलेट्स में एक ऐसी चीज़ समान थी, घटिया व्यायाम उपकरण। मेरे दिमाग में घंटी तेजी से बजने लगी, अवसर, अवसर, अवसर। अजीब बात है कि चीज़ें किस तरह होती है। व्यायाम उपकरण बेचने के इस पहले अनुभव में मुझे अंततः नॉर्थ अमेरिका का शुरुआती रिटेल फिटनेस स्टोर खोलने की ओर पहुंचाया और पहला मिल, मिलियन कमाने की ओर भी। जरा सोचिए, यह सब इसलिए शुरू हुआ क्योंकि मैंने मदर बटलर फाइव शॉप में बस बॉय का काम किया था। सबक आसान है, गलियारे में पहुंच जाएं, आपको कभी भी पता नहीं होगा कि आपके लिए कौन से दरवाजे खुल जाएंगे। मेरा एक सूत्र वाक्य है, सक्रियता हमेशा निष्क्रियता को हरा देती है। अमीर लोग शुरू कर देते हैं, उन्हें भरोसा होता है कि खेल में उतरने के बाद वो हर मौके पर समझदारी भरे निर्णय ले सकते हैं, सुधार कर सकते हैं और चलते चलते अपनी पतवार संतुलित कर सकते हैं। गरीब लोगों को खुद पर या अपनी योग्यताओं पर भरोसा ही नहीं होता है, इसलिए वो मानते हैं कि उन्हें हर चीज़ पहले से ही पता होनी चाहिए, जो लगभग असंभव है। इस दौरान वो कोई सक्रिय तैयारी नहीं करते, जबकि अमीर लोग तैयार रहो, गोली चलाओ, निशाना साधो के सकारात्मक नजरिए के कदम पर चलते हैं और आमतौर पर जीत भी जाते हैं। गरीब लोग खुद से कहते हैं, मैं यह काम तब तक नहीं करूँगा जब तक कि मैं हर संभव, संभावित समस्या को पहचान ना लूँ और ठीक ठीक से यह ना जान लूँ कि इसके बारे में क्या करना है। इसी वजह से वो कभी कदम ही नहीं उठा पाते और वह ये अवसर गंवा देते हैं। अमीर लोग अवसर देखते हैं, लपक कर उसे पकड़ लेते हैं और पहले से ज़्यादा अमीर बन जाते हैं और गरीब लोग वो हमेशा तैयारी ही करते रहते हैं। घोषणाएँ, दिल पर हाथ रख कर कहें, मैं बाधाओं के बजाय अवसरों पर ध्यान केंद्रित करता हूँ। मैं तैयार होता हूँ, गोली चलाता हूँ, मैं निशाना साधता हूँ। अब अपना सिर छू कर कहें, मेरे पास Millionaire मस्तिष्क है। Millionaire मस्तिष्क की गतिविधियाँ, खेल में उतर जाएँ, उस काम या प्रोजेक्ट पर विचार करें जिसे आप शुरू करना चाहते हैं। आप जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं उसे भूल जाएँ। आप जहाँ भी हो, आपके पास जो भी हो, बस उसी से शुरू कर दें। अगर संभव हो तो वह काम पहले किसी दूसरे के लिए या फिर दूसरे के साथ कर लें ताकि आपको इसका अनुभव मिल जाए। अगर आप पहले ही सीख चुके हैं तो कोई बहाना नहीं चलेगा, बस उसे शुरू कर दें। दो, आशावाद का अभ्यास करें। आप जिस, जिसे लोग समस्या या बाधा कहते हैं वो अवसर में ढाल लें। इससे नकारात्मक लोग पागल हो जाएँगे, लेकिन उससे क्या फ़र्क पड़ता है, वो तो वैसे भी पागल ही हैं। तीन, आपके पास जो है उस पर ध्यान केंद्रित करें, आपके पास जो नहीं है उस पर ध्यान केंद्रित ना करें। आप अपने जीवन में जिन चीज़ों के लिए कृतज्ञ हैं उनमें से दस चीज़ों की सूची बनाएँ और उस सूची को ज़ोर से पढ़ें। अगले तीस दिनों तक हर सुबह वो सूची पढ़ें। अगर आप अपने पास मौजूद चीज़ों के लिए कृतज्ञ नहीं हैं तो आपको वह चीज़ ज़्यादा नहीं मिलेगी और शायद आपको ज़्यादा की ज़रूरत भी नहीं होगी।